Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित होने वाली परीक्षा समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2023 के लिए हम लोग सामान्य हिंदी जो कि छः टॉपिक आपको कवर करने हैं और 60 प्रश्न पूछे जाने हैं। सभी टॉपिक से बराबर प्रश्न बनेंगे, 10-10 प्रश्न होंगे 10 नंबर के। तो RO ARO Hindi के लिए सबसे बेस्ट बुक घटना चक्र पूर्वावलोकन को हम लोग कवर कर रहे हैं। कुछ लोग आदित्य को भी बोलते हैं, आदित्य को मैं दूसरे नंबर पर रखता हूँ क्योंकि वहाँ पर आपको जो एमसीक्यू दिए गए हैं केवल और केवल आंसर और क्वेश्चन के फॉर्म में मिलेंगे ये। लेकिन यदि आप घटना चक्र पूर्वावलोकन कवर करेंगे दोस्त तो आपको अच्छी खासी प्रश्नोत्तर की जो है क्लैरिटी आ जाएगी, जो कि एग्जाम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो यदि आप आदित्य को भी कवर करना चाह रहे हैं तो इसको आप अच्छे से एक बार कवर कर लीजिए। उसके बाद रिवीजन के तौर पर उनके एमसीक्यू कवर कर लीजिएगा। वैसे ये कंप्लीट होने के बाद उसको भी कवर करा देंगे, लेकिन पहले ये सभी टॉपिक कंप्लीट हो जाए अच्छे से पूरी बुक। यदि आप इन सबको अच्छे से कवर कर लेंगे तो 60 में 55 प्लस स्कोर आप आसानी से करके आएंगे। बस इसी को अच्छे से पेज बाय पेज पढ़ लीजिएगा। तो इस बुक की सीरीज़ में अभी तक हम लोग छः टॉपिक में तीन टॉपिक कवर कर चुके हैं। दैट इज़ नंबर वन विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, विशेष एवं विशेषण, और आज की इस वीडियो में तद्भव तत्सम को हम लोग कवर करेंगे। अभी तक यदि आप कवर नहीं किए हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जा करके आप जो भी टॉपिक अभी तक कवर कराए गए हैं उनको आप ज़रूर कवर कीजिए दोस्त। तो आइए हम लोग तत्सम एवं तद्भव को कंप्लीट करते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कर लें ताकि ऐसी ही आने वाली वीडियो की अपडेट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए टॉपिक यहाँ पर जो है चौथा होगा तत्सम एवं तद्भव शब्द। मनुष्य एक व्यवस्थित भाषा के द्वारा विचार विनिमय करता है। मनुष्य की भाषा का निर्माण शब्दों से होता है। ध्वनियों के मेल से बने सार्थक वर्ण समूह को शब्द कहते हैं। सामान्यतः शब्द दो प्रकार के होते हैं, सार्थक और निरर्थक। उत्पत्ति की दृष्टि से शब्दों को चार भागों में बांटा गया है, तत्सम, तद्भव, देशज एवं विदेशी। तो आपके सिलेबस में तत्सम और तद्भव पूछा जाएगा, इसी को आप अच्छे से कवर कीजिएगा। हिंदी में प्रयुक्त अधिकांश शब्दों की जननी संस्कृत भाषा ही है। इनमें कुछ शब्द तदनुरूप अपनी गरिमा हिंदी भाषा में अद्यतन बनाए हुए हैं, जो तत्सम के नाम से जाने जाते हैं। किंतु कतिपय शब्दों में प्रयोग के स्तर पर कुछ परिवर्तन समय के प्रवाह के साथ देखने को मिलते हैं। फिर भी उनके रूप को देखकर यह सहज ही आभास हो जाता है कि वे संस्कृत के किस शब्द से प्रस्फुटित हुए हैं। संस्कृत से हिंदी भाषा में आए जो शब्द परिवर्तित हुए उन्हें तद्भव कहा जाता है।
तद्भव शब्द तत् प्लस भव से बना है, जिसका आशय होता है विकसित या उससे उत्पन्न। तो तत् का मतलब क्या, उससे हो गया, भव का मतलब उत्पन्न। तो उससे उत्पन्न अर्थात ऐसे शब्द जो संस्कृत से उत्पन्न एवं विकसित हुए हैं उन्हें तद्भव शब्द कहते हैं। वहीं पर दूसरी ओर तत्सम शब्द, तो तत्सम, भाई तत् का मतलब उसके हो गया, उसका है ना, सम मतलब समान, तो उसके समान बिल्कुल यानी संस्कृत के समान मिलता जुलता आपको देखने को मिलेगा। तो तत्सम तत् प्लस सम से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है उसके समान। आशय यह है कि जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी में आए और यथावत प्रयुक्त होते हैं उन्हें आप तत्सम शब्द कहोगे। जैसे कि घोड़ा होता क्या, घोड़ा आप तत्सम तद्भव हो जाता है, इसका तत्सम क्या, संस्कृत के द्वारा घोटक है ना, घोटक। गेहूं है तो गोधूम हो जाता है। तो संस्कृत जैसा कुछ शब्द अगर दिखेगा तो वह तत्सम होगा। तो आप इन्हीं को अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, सारे प्रश्न आसानी से करके आएंगे आप एग्जाम में। 2021 की तरह जैसे कवर किया था उसी तरह इस बार भी कवर करके जाएंगे आप लोग। तद्भव तत्सम शब्दों के प्रयोग के विषय में पहला उल्लेख आचार्य दंडी ने अपने काव्यादर्श लक्षण ग्रंथ में किया है। वह कहते हैं, संस्कृत नाम दैवी नाम अन्वाख्याता महर्षि भी तद्भवस्तस्मो देशीत का प्राकृत क्रम। अर्थात संस्कृत भाषा देवों की भाषा है। इस भाषा के शब्द प्रयोगों का व्याख्यान प्राचीन महर्षियों जैसे कि यास्क, पाणिनि, पतंजलि आदि ने किया है। संस्कृत के अतिरिक्त जिन भाषाओं का व्यवहार होता है वे प्राकृत हैं। इन प्राकृत भाषाओं में कुछ ऐसी हैं जिनके शब्द संस्कृत भाषा से उत्पन्न हैं और उसके बिगड़े रूप लगते हैं। ऐसी भाषा को या उनके शब्दों को तद्भव कहते हैं। दूसरी प्राकृत ऐसी है जिसके रूप, वाक्य, प्रयोग और शब्द संस्कृत से बिल्कुल मिलते हुए और उसके समान होते हैं। ऐसी प्राकृत भाषा तत्सम प्राकृत है। सिंपल सी बात, जो आपको बिल्कुल ठेठ शुद्ध भाषा लगे वो आप तद्भव दीजिएगा, थोड़ा संस्कृत जैसा नुमा दिखे तो आप उसको तत्सम मानिए। अभी आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको मालूम चलेगा। बाकी आप जानते हो प्रैक्टिस में परफेक्ट मैन। उसके शब्द संस्कृत भाषा के शब्दों से समानता रखने के कारण तत्सम कहे जाते हैं। जिनके शब्द संस्कृत प्राकृत बिल्कुल भिन्न हो गए हैं, विकृत होने से रूप बहु परिवर्तित हो गया है, वह देसी शब्द और देसी भाषाएं हैं।
आज तत्सम और तद्भव प्राकृत भाषाओं का लोप हो गया है। देसी प्राकृत भाषाओं की परंपरा में हमारी हिंदी भाषा है। हिंदी भाषा का जन्म संस्कृत तथा उससे उत्पन्न होकर बोली जाने वाली तत्सम और तद्भव प्राकृत से ही हुआ है। अतः हिंदी की शब्दों, उसके वाक्य विनाश कारकों, प्रत्यय और क्रियाओं का मूल समग्र रूप से संस्कृत भाषा में विद्यमान है। संस्कृत भाषा से परिवर्तित होकर बिगड़े रूपों में नया जन्म और स्थिर स्थायी स्वरूप प्राप्त कर हिंदी की क्रिया शब्द और संज्ञा शब्द व्यवहार में आए हैं तथा आज राष्ट्रभाषा के रूप में सामान्य हिंदी भाषा का जो उज्ज्वल रूप प्रतिष्ठित है, उसकी शब्द राशि में संस्कृत की मूल शब्द भी हैं। इन शब्दों को तत्सम शब्द कहा जाता है और उनसे उत्पन्न बिगड़े स्वरूप में व्यवहृत होने वाले शब्द भी इनकी संख्या तथा अनुपात भी अधिक है और इन शब्दों को आप तद्भव शब्द कहते हो। तद्भव शब्दों में सा योम सा के स्थान पर प्रायः सा ही होता है। बीच के स्वर का लोप, व्यंजन का द्युत, उच्चारण की सुविधा की दृष्टि से अंतिम स्वर का दीर्घ होना, संयुक्त वर्ण के स्थान पर एक वर्ण का हो जाना आदि विपर्य इनमें पाए जाते हैं। चलिए प्रश्नोत्तर संग्रह पर चलते हैं। पूर्वावलोकन वही सब बातें कहाँ सारी परीक्षाएं जो हुई हैं उन सभी को समाहित किया गया प्रश्नोत्तरों को। अब आइए हम लोग परीक्षा प्रश्न संग्रह को कवर करते हैं। इसके बाद इंपॉर्टेंट अध्ययन खंड सामग्री, फिर पूरा कंप्लीट। तत्सम तद्भव। पहला प्रश्न आपके सामने है, यूपीपीसीएस प्री यानी सी साइड में पूछा गया हिंदी में कि तत्सम तद्भव शब्दों का कौन सा युग्म असंगत है। सी साइड इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आप जानते हो जीएस का होता सी साइड में हिंदी आती है। पत्र है तो पत्र एक तत्सम शब्द है और इसका जो तद्भव होता है वह होगा पत्ता, न कि पर्ण। तो यहाँ पर पहला हो गया गलत और युग्म कौन सा असंगत यही पूछा है, तो ऑप्शन ए सही जवाब होगा। चक्का का तत्सम चक्र होगा, चैत का तत्सम चैत्र होगा, छत का तत्सम तत्सम जो है छत्र होगा, बाकी सब सही है। अगला प्रश्न है कि आदर्शिका का तद्भव शब्द क्या होगा? आदर्शिका का तद्भव शब्द होगा आरसी। तो आरसी क्या है? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम आदर्शिका है। तो आदर्शिका का तद्भव शब्द आरसी है। अदरक का तत्सम आर्द्रक होगा और आंच का तत्सम आर्ची होगा। अब जहां पर भी किसी भी शब्द में आपको चंद्रबिंदी दिखेगी तो चंद्रबिंदी जहां भी दिखेगी ना, उसको आप क्या मानिएगा? तद्भव शब्द, ठीक है। इस सूत्र को याद रखिएगा। निम्नलिखित में तत्सम शब्द क्या होगा? तो दूध अपने आप में तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनता है दुग्ध। हाथ, तो हाथ भी अपने आप में तद्भव, इसका तत्सम होता है हस्त।
आम्र तद्भव है, आम्र जो है ये होता है तत्सम। काष्ठ अपने आप में तत्सम शब्द है, ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब बन जाएगा। और काष्ठ का तद्भव जो बनेगा वह होता है काठ, तो ऑप्शन डी सही जवाब। नेक्स्ट, निम्नलिखित में तत्सम तद्भव का शुद्ध युग्म कौन सा है? तत्सम तद्भव का शुद्ध युग्म, तो तत्सम यहाँ पर नक्षत्र लिखा है, है ना, छतरी वाला छा है, तो यहाँ पर जो छा है ये क्षत्रिय वाला होना चाहिए था, है ना, तब यह शुद्ध होता, तब ये सही होता युग्म। भाई नक्षत्र का नखत जो है होता है तद्भव, तब यह सही होता, लेकिन यह गलत हो गया। पकवान एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम जो होता है वो पकवान होता है। यहाँ पर पूरा का है, इसके नीचे हलंत होता है या आधा का लिखा होता है ना, तब यह सही होता है, इसलिए भी गलत हो गया। पकवान होता है, पकवान, ठीक है। अगला शब्द यहाँ पर गीध दिया है, तो गीध तद्भव है और इसका जो तत्सम होता है वह होता है गृध्र, ठीक है, गृध्र लिखा जाएगा इसे इस तरह। तो यहाँ पर आधा धा होगा, ना कि पूरा धा बना रखा है, तो इस तरह लिखा जाता तब ये होता गीध का तत्सम, ये शुद्ध होता है, इसलिए ये भी गलत हो गया। ओस लिखा है, तो ओस अपने आप में क्या है कि तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है अवश्याय, तो यह बिल्कुल शुद्ध युग्म है, ऑप्शन डी सही जवाब बन जाएगा। अगला है कि बच्चा शब्द का तत्सम रूप क्या होता है? बच्चा शब्द का तत्सम रूप हे वत्स, हे बच्चा, तो यहाँ पर बच्चा का क्या होता है? वत्स। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब बनेगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में आपको तद्भव शब्द की पहचान करनी है। अग्नि दिया है तो अग्नि एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव आग होगा। पुष्प भी अपने आप में एक तत्सम शब्द है जिसका तद्भव फूल होता है। चौदह, तो चौदह भी अपने आप में एक तद्भव है। अच्छा, तद्भव ही पूछा है तो ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब बनेगा। सलाका दिया हुआ है तो सलाका ये अपने आप में तत्सम है और ये किसका है तत्सम? सलाई का, तो सलाई का तत्सम शलाका होगा, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, क्योंकि चौदह जो है हो गया तद्भव और चतुर्दशी का बन जाता है तत्सम। घोड़ा, घोड़ा का तत्सम शब्द बताना है। प्रीलिम्स 2021 RO ARO पूछा हुआ है, कई बार पूछा गया फिर पूछा गया। तो घोड़ा का क्या होगा? घोटक। तो घोड़ा का तत्सम घोटक होता है। अश्वबाजी तुरंग है इत्यादि घोड़ा शब्द की पर्यायवाची हैं। घोड़ा शब्द का तत्सम घोटक। गोधूम का तद्भव आपको बताना है और गोधूम का तद्भव यानी गोधूम किसका तत्सम है? गेहूं का। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है।
तो पूछा गया भाई गेहूं का गेधूम, ठीक है। तो इस तरह पूछे जाते हैं प्रश्न, आप देख पा रहे हैं बहुत आसान, सब रिपीटेड प्रश्न है। तो गोधूम शब्द तत्सम है गेहूं का। गोत का तत्सम गोत्र होता है। गोद का तत्सम गोद, गोद का तत्सम क्या होता है? क्रोड। और गोह का तत्सम गोधा। अब आप आने वाले एग्जाम में पूछ लेगा आपसे, निम्नलिखित में से गोत्र का तद्भव रूप बताइए, तो आप लगा कर क्या होगी? क्रोड। इस तरह पूछा जाता है, बार बार पूछे गए सब, तो इसी व्याख्या से ही पूछ लेंगे प्रश्न आपसे। अगला प्रश्न पीसीएस आरओ आरओ प्रीलिम्स में पूछा गया, तो आरओ प्रीलिम्स 2021 तत्सम शब्द बताना है। पंक्ति, पंक्ति लिखा है तो पंक्ति एक आप तत्सम शब्द है और इसका जो तद्भव रूप होता है वो होता है पंगत। पंख, पंख अपने आप में एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है पक्ष। पंद्रह, तो पंद्रह जैसे चौदह का चतुर्दश पंद्रह का पंचादश होता है, ठीक है, पंचादश हो जाएगा तत्सम। और पंगत जो है तद्भव है और पंक्ति इसका तत्सम होता है। निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द की पहचान करनी है। जोगी अपने आप में तद्भव है, इसका तत्सम योगी होता है। जोबन है तो जोबन तद्भव है, इसका तत्सम होता है यौवन। तो यहाँ पर तत्सम ऑप्शन डी सही जवाब बनेगा। जोबन तद्भव है, यौवन यहाँ पर तत्सम रूप है। जमाई दिया है तो जमाई का तद्भव शब्द है और इसका तत्सम जो बनता है दोस्त वह बन जाएगा जामात्री। तो प्रीलिम्स 2021 पूछा गया आरओ। अगला प्रश्न पूछा गया तद्भव शब्द, तो तद्भव यानी कि यहाँ पर चंद बिंदी वाला शब्द आपको दिख गया, आंख मूंद के लगा दीजिएगा बांझ। तो बांझ शब्द अपने आप में एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम बनता है वंध्या। तो वंध्या इसका तत्सम रूप बनता है। बलवान लिया हुआ है, चमचा लिखा हुआ है तो चमचा एक जो है विदेशी शब्द है जो कि चमच से बना हुआ है, चमच। आसमान शब्द जो है ये फारसी है और यह आसमां से बना हुआ शब्द है। नेक्स्ट चौथा, ये भी आर ओ आर ओ दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया। देख पा रहे कितने आसान पूछे गए हैं। अब पैंतीस चालीस तो आप कर ले जाओगे, एक सामान्य पढ़ के जाओगे तब, लेकिन आपको पचपन प्लस करना है, उसके लिए आपको अच्छे से पढ़ना होगा, क्योंकि आपको लग रहा होगा ये आसान है, ऐसे आएगा तो कर लेंगे, क्या है, यहीं पर आप भूल कर रहे होगे सबसे बड़ी। तो अच्छे से पढ़ना है, छोड़ना नहीं है। तो चौथा, चौथा का तत्सम शब्द क्या बनेगा? चतुर्थ। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब बन जाएगा। चतुष्पद, चतुष्पद अपने आप में तत्सम शब्द है, चतुष्पद है तत्सम, तो यहाँ पर तत्सम शब्द पूछा चौथा का, तो इसका होगा चतुर्थ। चतुष्पद लिखा है तो ये चतुष्पद है किसका? चौपाया।
पद मतलब पैर, तो चार पैर चौपाया हो गया। फिर इसके बाद लिखा हुआ है चतुष्काठ। चतुष्काठ यानी चौखट, ठीक है, चौखट, तो चौखट का तत्सम रूप है चतुष्खाट। चतुष्क बचा तो चतुष्क, तो चतुष्क चौका या चौक, ठीक है, तो चौका या चौक का जो है ये तत्सम रूप है चतुष्क। चतुष्क तद्भव चौका या चौक। अगला प्रश्न प्रीलिम्स 2021, बताओ भाई तद्भव रूप पूछ लिया। अब यहां पर आप हो सकता कंफ्यूज हो गए हो, पढ़ के ना गए हो, लेकिन ये रिपीटेड प्रश्न है वैसे। अब अंगना लिखा है, गयंद है, अंगी है, वानर है, तो वानर भी तत्सम रूप लिखा है, ठीक है, क्योंकि इसका क्या होता है बंदर तद्भव। अंगी जो शब्द लिखा है ये तत्सम रूप है, इसका अर्थ होता है जो सुंदर स्त्री, ठीक है, तो अंगना का हो जाएगा सुंदर स्त्री, ये भी तत्सम है। और अंगी लिखा है, अंगी अंग शरीरधारी शरीर युक्त, ठीक है, तो शरीर युक्त हो जाएगा। इन गयंद लिखा है तो गयंद ये है यहाँ पर का तद्भव शब्द है, ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब बन जाएगा। गयंद अपभ्रंश भाषा का शब्द है जो कि हिंदी भाषा में तद्भव शब्द के रूप में स्वीकार किया गया है। अंगना शब्द जिसका अर्थ सुंदर स्त्री है, अंगी शब्द जिसका अर्थ शरीरधारी या शरीर युक्त होता है, बानर शब्द तत्सम रूप है तद्भव बंदर का। अगला पूछा गया एग्जाम में आपसे हस्ती किस शब्द का तत्सम रूप है, तो यानी हस्ती का तद्भव रूप बता देना है आपको। तो यह बेसिकली किसका है, हाथी का। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब बन जाएगा। यहाँ पर चंद्रबिंदी दिख रही है, ये भी आपका तद्भव रूप है, तो इसका तत्सम शब्द क्या बनेगा, हास्य। हाथ तद्भव है, इसका हस्त होगा तत्सम। और यहाँ पर आपको ध्यान देना है जो हार लिखा हुआ है ये बेसिकली अनेकार्थी शब्द है जिसका अर्थ होता है पराजय, माला, भरण इत्यादि। और यह जो शब्द है हार, हार शब्द तद्भव और तत्सम दोनों रूप में स्वीकार किया जाता है। यदि एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाए निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा शब्द है जो तद्भव एवं तत्सम दोनों में स्वीकार किया जाता है, तो आपका आंसर होगा हार। हार का अर्थ पराजय भी होगी और माला भी होगा, हरण भी होगा। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द की पहचान करनी है, तद्भव शब्द आपको बताना है। और यह भी प्रीलिम्स 2021 में पूछा गया और यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा दाढ़ी, ठीक है। तो आपकी जो दाढ़ी है ये भी क्या है, तद्भव शब्द है, यानी जो मेल है, ठीक है। नग्न शब्द दिया हुआ है तो नग्न जो है यह अपने आप में तत्सम है, किसका, यह नंगा शब्द का। तो नंगा हो गया तद्भव और नग्न हो गया तत्सम।
दक्षिण शब्द भी अपने आप में तत्सम है जिसका तद्भव होता है दाहिना। द्राक्षा, तो द्राक्षा यह हो जाएगा दाख, तो दाख हो गया तद्भव, द्राक्षा हो गया तत्सम। तो ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब, तद्भव शब्द। प्रश्न सत्रह नंबर है, निम्नलिखित में से तत्सम की दृष्टि से शुद्ध है, यानी कौन सा तत्सम शब्द यहाँ पर है? तो आप जानते हो साड़ी, साड़ी जो है होता है तद्भव शब्द और इसका तत्सम होता है साटिका। ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा। रैन शब्द दिया तो रैन शब्द अपने आप में एक तद्भव है जिसका होता है तत्सम रजनी, है ना, रजनी, ठीक है, रजनीगंधा नहीं रजनी, ठीक। इसके बाद सरसों है, तो सरसों तद्भव रूप है, इसका तत्सम क्या होगा? सरसप। रस्सी, रस्सी भी तद्भव है, और रज्जु, रज्जु हो जाएगा तत्सम रूप। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। चलो, तो जब शादी वादी हो जाएगी, जब वाइफ आएगी तो बोलना चलो आज साटिका लेते हैं तुम्हारे लिए, तो सीबीएसई बोर्ड की होंगी तो समझ ही नहीं पाएंगी, तुम भी आ रहो वो भी आ रहो, सेम अगर हो गई तो वो हिंदी पढ़ के आएंगी ही, तो उनको मालूम चल जाएगा। चलिए, बारात शब्द का तत्सम रूप आपको बताना है, तो बारात का क्या हो जाएगा तत्सम शब्द? तो तत्सम रूप इसका बन जाएगा वरयात्रा। ऑप्शन डी सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं दोस्त, मोती, मोती शब्द का तत्सम रूप, तो मोती का तत्सम रूप क्या होगा? मौक्तिक। ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब है। तो मोती का ना तो मोती होगा ना मुक्तक होगा, ठीक है, तो मुक्तक और मुक्तक नहीं, मौक्तिक होगा, ठीक है। नेक्स्ट, मिट्टी का तत्सम शब्द क्या होगा? मिट्टी, मिट्टी का होगा मृत्तिका। ऑप्शन यहाँ ए सही जवाब है। निम्नलिखित में तद तद्भव रूप क्या है? तद्भव, तो यहाँ पर तद्भव शब्द कौन सा है? उलूक देखने को मिल रहा है, तो उलूक अपने आप में तत्सम है, किसका? उल्लू, उल्लू, तो उल्लू का हो जाता है तत्सम उलूक। कुआं, कुआं का तत्सम होगा कूप। ओझा, तो ओझा ये है किसका? तो उपाध्याय जो है, उपाध्याय, उपाध्याय एक तत्सम रूप है, किसका? ओझा का। ओझा एक तद्भव शब्द है, ऑप्शन सी सही जवाब बन जाएगा। पुस्तक, तो पुस्तक भी अपने आप में तत्सम है, किसका? तो पोथी, पोथी शब्द जो है वह तद्भव रूप है और पोथी का तत्सम पुस्तक होता है, ठीक है। आगे बढ़ो, निम्न में से एक शब्द आपको बताना है तत्सम, तो तत्सम शब्द कौन सा होगा यहाँ पर? पहला दिया हुआ है सपूत, तो सपूत तद्भव है, जिसका तत्सम बनेगा क्या? सुपुत्र। क्या बनेगा दोस्त? सुपुत्र। सांकल दिया है तो सांकल अपने आप में एक तद्भव शब्द है, किसका? श्रृंखला का। ठीक है, तो श्रृंखला हो गया तत्सम और सांकल हो गया तद्भव। सांझ है, सांझ यानी संध्या, सांझ हो गया तत्सम तद्भव और संध्या हो जाता है क्या? तत्सम। ठीक है, तो सरीसृप यहाँ पर तत्सम रूप है, ऑप्शन बी सही जवाब बनेगा। निम्नलिखित में तद्भव शब्द की पहचान करनी है। तद्भव, तद्भव शब्द, अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा, लेकिन घर आपको दिख गया होगा और घर का संस्कृत गृह होता है, तो गृह होता है तत्सम और यह घर जो है तद्भव होगा, तो तद्भव यही लगा दो आप, इस तरह भी पढ़ के आ जाना। तो ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब बन जाएगा। ज्योत्सना दिया हुआ है, तत्सम शब्द है, किसका? तो ये होता है जोन का, जोन। ठीक है, परीक्षा, तो परीक्षा भी अपने आप में तद्भव न होकर ये भी एक तत्सम है, किसका? परख, तो परख तद्भव है और परीक्षा तत्सम। श्रेष्ठी सेठ, तो सेठ जो है तद्भव है और श्रेष्ठी इसका हो जाएगा तत्सम रूप। अगला प्रश्न है अखरोट। अखरोट, अखरोट का तत्सम रूप क्या होगा? सही जवाब बन जाएगा छोट, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से तत्सम और तद्भव का सही युग्म आपको बताना है। पहला दिया हुआ है महूक महुआ, तो महूक नहीं मधुक होता है। क्या होता है? मधुक। तो यहाँ पर धा होना चाहिए था, हा की जगह मधुक, तब यह सही होता है, इसलिए गलत हो गया। अच्छवाट और अखाड़ा, तो अच्छवाट तत्सम है, अखाड़ा तद्भव रूप है, एक दूसरे के तत्सम तद्भव हो गए, तो यह ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब बन जाता है। इसके बाद आदरक लिखा है, आदरक का अदरक है, तो अदरक तो बिल्कुल तद्भव सही है, लेकिन इसका जो तत्सम है यह गलत दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर आप देख पा रहे हो द के ऊपर रा नहीं लगा है, अगर ये लगा होता तब यह सही हो जाता, इसलिए भी गलत है। इच्छ का ईख लिखा हुआ है, तो ईख तद्भव है, बिल्कुल सही है, इसका तत्सम होता है इच्छु, ठीक है, तब यह सही होता है, इसलिए भी गलत हो गया। निम्नलिखित में से तत्सम की दृष्टि से एक युग्म अशुद्ध है, तत्सम की दृष्टि से, तो दीक्षा परीक्षा ये तत्सम है, सुकर वलीवर्द ये भी तत्सम है, कपूत सपूत लिखा है तद्भव दिख रहा है, कुपुत्र सुपुत्र होना चाहिए था, वरिष्ठ कनिष्ठ ये भी सही है, तो ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब बन जाएगा, गलत है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से तद्भव तत्सम तद्भव का एक शब्द युग्म अशुद्ध है, वह कौन सा है? और आप देख पा रहे हो यह R O A R O mains इक्कीस में पूछा हुआ है।
अब यहाँ पर छाछ शब्द तद्भव है और इसका जो तत्सम लिखा है यह गलत है। ये सिका नहीं, यहाँ पर ई की जगह पर अगर छा होता तब तो हो जाता चसिका, इसका तत्सम, तो ये हो गया गलत। ईख, तो ईख जो है अपने आप में क्या शब्द है? तद्भव शब्द है और इसका जो तत्सम होना चाहिए था वाइक्षु अभी पढ़ के आ रहे हो, तो ये भी आपका गलत है। दो गलत हो रहे क्या? चलिए, उद्वर्तन लिखा हुआ है और उबटन लिखा है, तो उबटन और उद्वर्तन बिल्कुल सही है। उबटन हो गया आपका तद्भव और ये तत्सम हो गया। गोबर, गोबर तद्भव है और तत्सम गोमय हो जाता है, तो सी और डी सही है, लेकिन ए और बी गलत है। अशुद्ध पूछा है तो ए और बी दोनों सही जवाब बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तत्सम और उसके तद्भव रूप की दृष्टि से नीचे लिखे गए विकल्पों में कौन सा विकल्प गलत है? यानी सिंपल सी बात कि तत्सम तद्भव की दृष्टि से कौन सा गलत है। तो आर्द्रक ही अपने आप में एक तत्सम रूप है अदरक का। किसका? अदरक का अभी पढ़ के आ रहे हो, क्योंकि गीला का तो आर्द्र होना चाहिए था। तो हो गया ये आपका पहला ही गलत, यही सही जवाब होगा। टाइम बर्बाद नहीं, आगे बढ़ते हैं, बाकी सब सही मिलाना है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं 29 नंबर पर। निम्नलिखित में तत्सम तद्भव का गलत युग्म कौन सा है? पहला दिया है सुघट, तो सुघट का तद्भव सुघड़ लिखा है, बिल्कुल सही है। ज्ञातिगृह का नैहर है, यह भी सही है। पण्यशालिक, तो पण्यशालिक का क्या लिखा हुआ है? पंसारी, तो यह भी क्या है? तत्सम तद्भव है, बिल्कुल सही है। प्रतिवेशी, तो प्रतिवेशी का यहाँ पर मवेशी है जो कि गलत है। प्रतिवेशी तत्सम रूप है किसका? पड़ोसी, तो पड़ोसी हो जाएगा तद्भव और पड़, इसका पड़ोसी का तत्सम प्रतिवेशी। तो ऑप्शन यहाँ पर डी आपका गलत युग्म है, ऑप्शन डी सही जवाब है। अगला दिया है आवा, आवा का तत्सम रूप क्या होगा? तो आवा हो गया तद्भव और इसका तत्सम क्या बनेगा? आपाक। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब है। बाकी आग और अग्नि, तो आग तद्भव है और तत्सम अग्नि है। अगला प्रश्न है कि तद्भव शब्द को आप पहचान करना है। तद्भव शब्द, पहला शब्द यहाँ पर दिया हुआ है भांडार, तो भांडार एक तत्सम शब्द है और इसका तत्सम होता है भंडार, ठीक है, भंडार। कुकुर भी एक तत्सम है और इसका तद्भव रूप क्या बनेगा? कुत्ता। कटुक तत्सम है और इसका होता है तद्भव कड़वा। और मयंद यहाँ पर दिया हुआ है, एक ही तद्भव शब्द है, ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब बन जाएगा। इसका तत्सम होता है मृगेंद्र।
तो ऑप्शन डी सही जवाब है दोस्त। अगला प्रश्न है कि इनमें से तत्सम तद्भव का शुद्ध युग्म कौन सा है? तत्सम तद्भव। पहला दिया हुआ है श्रेष्ठ और सेठ, तो सेठ होता है तद्भव, इसका तत्सम बनता है श्रेष्ठ ही, इसलिए पहला युग्म गलत है। आपको शुद्ध युग्म की पहचान करनी। रहट लिखा है तो रहट तद्भव है, इसका तत्सम बनता है अरघट्ट। यहाँ पर हट लिखा है तो अरघट्ट, हा की जगह होना चाहिए था घा, तब यह सही होता है, इसलिए भी गलत है। कंकती, कंकती लिखा है तो कंघी है, तो कंघी तद्भव है और इसका जो तत्सम बनता है वो कंकती, यह बात बिल्कुल सही है। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब बन जाएगा। इसके बाद लिखा हुआ है मीठा, तो मीठा का जो तत्सम बनता है वो होता है मिष्ट। यहाँ पर ठा लिखा हुआ है, टा होना चाहिए था मिष्ट, ठीक है, मिष्ट, तब यह सही होता है, इसलिए भी गलत। अगला प्रश्न है उच्छ्वास शब्द का तद्भव रूप क्या होगा? और यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन सी। तो उसास जो है यह तद्भव शब्द है और इसका तत्सम बनता है उच्छ्वास। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से तत्सम और तद्भव का सही युग्म आपको बताना है। सही युग्म पहला यहाँ पर दिया है लोहार, तो लोहार तद्भव है, इसका तत्सम जो है वह लोहकार लिखा है, जबकि होता है लौहकार। यहाँ पर औ की मात्रा होनी थी, यह गलत हो गया। लाख शब्द तद्भव है, इसका तत्सम होता है लक्ष्य, छा वाला होना तो ये वर्तनी अशुद्ध है, तो यहाँ पर होता होना चाहिए था लक्ष्य, तब यह सही होता है, इसलिए ये भी गलत है। रहट, तो रहट का अरघट लिखा है, यह बिल्कुल सही है। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब है। तो रहट हो गया तद्भव, इसका तत्सम बनता है अरघट, बिल्कुल सही है। मीठा का भी पढ़ के आ रहे हो, मीठा का तत्सम होता है मिष्ट, मिष्ट ना कि मिष्ट, तो ये हो गया आपका सही जवाब ऑप्शन सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वर्तिका, वर्तिका शब्द का तद्भव रूप क्या होगा? तो वर्तिका है तत्सम और इसका तद्भव होता है बत्ती। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब है। गोत्र शब्द का तद्भव रूप क्या होगा? गोत्र, गोत्र का तद्भव रूप होता है गोत, ऑप्शन ए। उलाहना, उलाहना शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? उलाहना शब्द का तत्सम रूप उपालंभ होगा, ऑप्शन बी। सिंघाड़ा, सिंघाड़ा शब्द का तत्सम रूप क्या होता है? तो सिंघाड़ा तद्भव है और इसका तत्सम होगा श्रृंगाटक, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तो तत्सम शब्द कौन सा है दोस्त? तो घर ही तद्भव है और इसका होता है गृह। कपूत लिखा है तो कपूत का यानी कपूत आपका तद्भव है, इसका तत्सम बनाओगे होगा कुपुत्र।
इसके बाद लिखा है सूत, तो सूत भी तद्भव है, इसका तत्सम बनता है क्या? सूत्र, ठीक है, सूत्र होगा। गोपाल, तो गोपाल ही हो जाएगा क्या आपका तत्सम। ऑप्शन यहाँ पर इस सही जवाब बन जाएगा। इसका तद्भव होता है ग्वाल, तो ग्वाल तद्भव है और इसका तत्सम गोपाल। अगला प्रश्न भभूत, भभूत का तत्सम शब्द क्या बनेगा? भभूत का तत्सम शब्द विभूति। ऑप्शन यहाँ पर ये सही जवाब है। अगला प्रश्न, अधोलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? पहला दिया हुआ है प्रत्यभिज्ञान, तो यह एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव क्या होता है? तो तद्भव होता है पहचान, तो पहचान शब्द तद्भव है, इसका तत्सम प्रत्यभिज्ञान बनेगा। परिधान लिखा हुआ है, तो परिधान अपने आप में तत्सम है, इसका तद्भव बनता है पहनना। पिटक लिखा हुआ है पिटक, तो पिटक शब्द भी क्या है? तत्सम है और इसका तद्भव होता है पिटारा, तो तद्भव शब्द यहाँ पर क्या है? पिटारा है। ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब होगा। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द की पहचान करनी है। तत्सम शब्द, और यहाँ पर तत्सम शब्द बन जाएगा ऑप्शन बी जीर्ण। जीर्ण शब्द तत्सम है, झीना तद्भव है, तो दही शब्द यहाँ पर होगा तद्भव और इसका तत्सम होता है दधि। गाहक तद्भव है, जिसका तत्सम बनेगा ग्राहक। गयंद हाथी का पर्यायवाची है। अगहन लिखा हुआ है, अगहन का तत्सम रूप कौन सा होगा? अगहन का तत्सम रूप होगा अग्रहायण। ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द की पहचान करनी है। तत्सम शब्द सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन डी ओष्ठ। तो ओष्ठ शब्द क्या है आपका? तत्सम है। किसका? होंठ, तो ओठ का हो जाता है, तो ओठ हो गया अपने आप में तद्भव, इसका तत्सम होता है ओष्ठ। उछाह शब्द लिखा है तो ये आपका जानते हो तद्भव है और इसका तत्सम बनाओगे तो उत्साह। उत्साह शब्द अपने आप में एक तत्सम शब्द है। उजला लिखा है, उजला का होता है तत्सम उज्ज्वल, ठीक है, तो उज्ज्वल हो जाता है, तो उज्ज्वल हो गया तत्सम, उजला हो गया तद्भव। उल्लू उलूक, तो उलूक हो जाता है आपका तत्सम और उल्लू है तद्भव। तो परिवा शब्द का जो है तत्सम रूप आपको बताना है, परिवा, तो परिवा का तत्सम रूप बन जाता है प्रतिपदा। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है। परिवा तद्भव शब्द है, इसका तत्सम प्रतिपदा होता है। ध्यातव्य हो कि परिवा को परिवा भी बोला जाता है। निम्नलिखित शब्दों में से आपको बताना है कौन सा शब्द संगत युग्म यानी शुद्ध है यहाँ पर, कैसा? तत्सम तद्भव। तो तत्सम तद्भव वाला संगत कौन सा होगा यहाँ पर?
खोपड़ी, खोपड़ी तद्भव है और इसका तत्सम होता है खरपट लिखा है, यहाँ पर होना चाहिए था खरपर, ठीक है, तो टा की जगह होता रा, तब सही होता, तो इसलिए ऑप्शन पहला हो गया गलत, ठीक है। हाँ करपर, ठीक है, करपर, तो करपर होगा, तो खोपड़ी का तत्सम होगा करपर। यहाँ पर घोटक लिखा है तो घोड़ा का होता है, तब यह सही होता है, गलत हो गया। सत्तू तत्सम है किसका, तो सत्तू का होता है तत्सम, सत्तू का, ठीक है, तो इसलिए यह भी गलत है। ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल सही है, पलंग तद्भव है और पर्यक इसका जो है तत्सम बन जाता है। निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द की पहचान करनी है, तो तद्भव शब्द आपको चंद बिंदी दिख गई, आंख मूंद के लगा आइएगा, ऑप्शन यहाँ पर ही सही जवाब बन जाएगा, क्योंकि इसका जो तत्सम होता है वो होता है अश्रु। एकत्र, तो एकत्र का तद्भव बनाओगे इकट्ठा, ठीक है। वानर का बंदर होगा, तो उच्च, इसका तद्भव ऊंचा होता है, तो ऑप्शन ही सही जवाब, बाकी सभी क्या है तत्सम। कपित्थ जम्बूफल चार भक्षणम, तो कपित्थ एक संस्कृत शब्द है, नहीं तत्सम है, इसका तद्भव बनाओगे तो कैथा, ऑप्शन बी। कपित्थ का तद्भव कैथा होता है। कपूर का तत्सम कर्पूर बनेगा। केला का होता है कदली, खजूर का तत्सम खरजूर होगा। अगला है तद्भव चबूतरा का तत्सम रूप, तो चबूतरा तद्भव शब्द है, इसका तत्सम शब्द क्या बनेगा, सही जवाब बन जाएगा चतवाल, ऑप्शन डी। चबूतरा का तत्सम रूप चतवाल होगा अथवा चत्वर, तो जो ऑप्शन में आपको देखिएगा चतवाल नहीं लिखा होगा तो चत्वर मिल जाएगा। चतवाल का अर्थ होमकुंड वेदी चत्वर होता है, चतवाल का अर्थ, जबकि जो चत्वर है इसका अर्थ चौराहा, चबूतरा, वेदी, कोई चौकोर घिरा हुआ स्थान मंच होता है। निम्नलिखित में से एक इस तद्भव शब्द की पहचान करनी है। तद्भव शब्द, तद्भव शब्द आपको दिख गया होगा, चंदबिंदी आंख मूंद के लगाना, ऑप्शन ए। पूंजी तद्भव शब्द है, इसका तत्सम पुंज होता है। नयन तद्भव है, इसका तत्सम नयन होता है, तो नयन क्या है, तत्सम है, इसका तत्सम नयन होगा। मूर्ख का मूर्ख होगा तत्सम। सगुन का तत्सम शकुन होता है। बेंत, बेंत का तत्सम रूप, बेंत का तत्सम रूप वेत्र होता है, ऑप्शन बी।
चना का तत्सम रूप क्या होगा? चना, और चना का तत्सम रूप होगा चणक। ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है ऊन। ऊन का तत्सम रूप क्या होगा? ऊन का तत्सम रूप होगा ऊर्ण। Option D. थाली। थाली एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम शब्द क्या होगा? तो थाली का तत्सम रूप है स्थाली। Option A. तो थाली का स्थल रूप क्या हो जाएगा? तत्सम स्थाली। लेकिन थाल लिखा है तो स्थाल होगा, ठीक है। तो थाली है तो स्थाली और थाल है तो इसका तत्सम स्थाल। तो थाल स्थाल, थाली स्थाली। अगला प्रश्न है जामुन। जामुन का तत्सम रूप क्या होगा? तो जामुन का तत्सम रूप क्या हो जाएगा? तो जमुना का यमुना होता है भाई, जमुना जब लिखा होता है तो जमुना का क्या होता है? तत्सम यमुना। और इसी तरह जब जामुन लिखा है तो क्या होगा? तत्सम यामुन हो जाएगा, जो कि बिल्कुल गलत होगा। तो ध्यान दीजिएगा, जम्बू जो है इसका तत्सम होगा, ठीक है। नहीं तो फिर आप इमोशनल हो जाए और लगा के चले आए जामुन, यामुन होगा, जो कि हंड्रेड परसेंट गलत हो जाएगा। एक तत्सम शब्द आपको पहचान करनी है, कौन सा यहाँ पर तत्सम है। तो यहाँ पर जैसे विनती लिखा हुआ है, बी ऑप्शन आप देख रहे हो, तो विनती एक क्या है? तत्सम शब्द है, तो विनती होगा, ठीक है। तो विनती का हो जाएगा क्या? विनती। तो विनती यहाँ पर क्या हो गया आपका? तत्सम शब्द, और विनती हो गया क्या? तद्भव। तो तत्सम पूछा यहाँ पर, अच्छा तत्सम पूछा है, तो विनती क्या होगा? तद्भव शब्द, तो ये भी नहीं होगा। डाकिन डाकिनी, डाकिनी यह होगा डायन का, तो डायन का तत्सम है डाकिनी, तो सी ही यहाँ सही जवाब होगा। डाकिनी एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होता है डा डायन। अटारी है तो अटारी क्या है? तद्भव शब्द है, जो कि अट्टालिका इसका तत्सम हो जाता है। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द की पहचान करनी है। तो तद्भव बिल्कुल ठेस लिखा होगा, ठेठ भाषा में संस्कृत जैसे शब्द दिख रहे हैं, चतुर्थ चत्वारि चतुर्दश चौदह यहाँ पर तद्भव शब्द होगा। ऑप्शन सी सही जवाब। तो चौदह हो गया तद्भव, इसका तत्सम क्या होता है? चतुर्दश, यानी यही जो आपका लिखा हुआ है ऊपर। तो चतुर्थ लिखा है तो यह तत्सम शब्द है किसका? चौथा का, चौथा तद्भव तत्सम चतुर्थ होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्त। आभ्यंतर, आभ्यंतर का तद्भव शब्द, तो किसका तत्सम है? आभ्यंतर, तो भीतर का होगा। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब है। भीतर एक तद्भव है, इसका तत्सम क्या होगा? आभ्यंतर। तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? बी यहाँ पर सही जवाब।
अच्छा, अभ्यंतर लिखा है। चलिए, वर्तनी तो कुल मिला के अशुद्ध शब्द है, छोटा आ यहाँ पर होना चाहिए था, ठीक है। तो भीतर अभ्यंतर होगा, बाहर एक तद्भव है, शब्द बनेगा बाह्य, बाह्य एक तत्सम होगा। गहरा तद्भव है, इसका तत्सम बन जाता है गंभीर। चलिए वर तो अभ्यंतर होता है, ठीक है, तद्भव भीतर का। नोट क्या है, वर्तनी की दृष्टि से अभ्यंतर अशुद्ध है, शुद्ध शब्द अभ्यंतर होगा। आगे बढ़ते हैं। एक तद्भव शब्द आपको पहचान करनी है कि यहाँ पर तद्भव शब्द क्या होगा। पहला लिखा हुआ है यहाँ पर पंजर, तो पंजर क्या है? तत्सम शब्द होगा, पंजर है, पंचाली है। यहाँ पर पूछा हुआ है तद्भव शब्द, तो पंजीरी क्या है? एक तद्भव शब्द होगा, क्या? पंजीरी। आगे बढ़ते हैं दोस्त, एक तद्भव शब्द की पहचान करनी है। तद्भव शब्द यहाँ पर क्या होगा आपको बताना है। तद्भव शब्द पहला लिखा हुआ है अटल है, आतुर है, अतिथि है, आजिर है। तो अटल शब्द यहाँ पर क्या है? तद्भव शब्द होगा, ऑप्शन ए सही जवाब। इसका तत्सम जो होता है वो होता है स्थिर। बाकी आतिर, अजिर, अतिथि सभी क्या है? तत्सम शब्द है, ऑप्शन ए सही जवाब। अटल एक तद्भव, इसका तत्सम स्थिर होता है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है बांका, तो बांका का तत्सम शब्द क्या बनेगा? बांका, बांका तो का तत्सम शब्द हो जाएगा वक्र। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब है। बांका एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम वक्र होता है। तिर्यक जो शब्द है ये तत्सम शब्द है, किसका? तिरछा का। तो तिरछा यहाँ पर तद्भव शब्द, तत्सम इसका तिर्यक होगा। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द नहीं है? ऑप्शन यहाँ पर बी आपका सही जवाब बनेगा, पनसारी। तो पनसारी एक तद्भव शब्द है, इसका यदि आप तत्सम बनाओगे तो इसका तत्सम बनेगा पन्यशालिक, पन्यशालिक, ठीक है। और यहाँ पर पिटक दिया है, तो पिटक भी एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव जो होगा वह पिटारा होगा, पिटारा। पंसारी तद्भव शब्द है जिसका तत्सम पन्यशालिक होता है। पिटक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव पिटारा होता है। नेक्स्ट, इनमें से तद्भव शब्द तद्भव तत्सम का एक शब्द युग्म कौन सा होगा? तो तद्भव तत्सम कौड़ी यहाँ पर दिया हुआ है, कौड़ी का यहाँ पर कपार्दिकी बताया जा रहा है। तो कौड़ी एक तत्सम यानी तद्भव शब्द है, इसका तत्सम अगर बनाओगे तो कपार, यहाँ पर कपार्दिकी लिखा है जो कि कपर्दिका होता है। क्या होता है? कपर्दिका।
अपाहिज भी एक क्या है? तद्भव शब्द है। यदि आप इसका तत्सम बनाओगे तो अपाद हस्तक यानी अपाद हस्त होगा। यहाँ पर आपाद लिखा, यहाँ पर बड़ा आ लिखा हुआ है जबकि छोटा आ होता है, अपाद होगा, अपाद हस्त। अगला है ओस का अवश्याय बताया गया है, तो ओस एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम अवश्याय होगा, जो कि बिल्कुल सही युग्म है। ऑप्शन यहाँ पर सी आपका सही जवाब बन जाएगा। गेहूं एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम गो होम लिखा है, होम नहीं धूम होगा, ठीक है, तो गोधूम होता है, क्या? गोधूम, इसलिए सी ही बिल्कुल सही जवाब है युग्म। अगला प्रश्न नंबर है चौंसठ। यहाँ पर कौन सा शब्द तद्भव शब्द है, इसकी पहचान करनी है। तद्भव शब्द, तो यहाँ पर पसीना दिया हुआ है, पसीना एक तद्भव शब्द होता है, इसलिए ऑप्शन ए सही जवाब है। इसका तत्सम रूप क्या होगा? प्रसवेद होगा, तो प्रसवेद यहाँ पर आपका तत्सम बन जाएगा। पकवान यहाँ पर तत्सम शब्द है, इसका तद्भव क्या होगा? तो ये जो है पकवान शब्द जो है, पकवान एक तद्भव होगा, इसका तत्सम जो है पकवान होगा। पश्चाताप, पश्चाताप यहाँ पर क्या है? पश्चाताप एक तत्सम शब्द है, किसका? पछतावा, ठीक है, किसका? पछतावा का। पुत्र वधू, पुत्र वधू भी अपने आप में क्या है? एक तत्सम शब्द है, किसका? पतोहू का, पतोहू। इनमें से तत्सम तद्भव, तो तत्सम तद्भव का एक युग्म अशुद्ध है, वह कौन सा है? गलत यहाँ पर कौन सा है? पहला दिया हुआ है उपाध्याय, तो यह ओझा का होता है तत्सम शब्द, तो ओझा तद्भव है, उपाध्याय तत्सम होगा, जो कि बिल्कुल सही है। अशुद्ध की पहचान करनी, जो गलत है उसकी पहचान करनी है। श्रेष्ठ लिखा है और सेठ लिखा है, सेठ का यहाँ पर क्या है? श्रेष्ठ ही होता है, ना कि श्रेष्ठ। यहाँ पर यदि बड़ी ई की मात्रा इस तरह लिखा होता तब तो सही हो जाता श्रेष्ठी, लेकिन यहाँ पर श्रेष्ठ ही लिखा है, तो सेठ का श्रेष्ठ ही होता है ना कि श्रेष्ठ, इसलिए यह गलत है। यहाँ पर ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा। बाकी अग्निष्ठी का अंगीठा, अंगीठा का अग्निष्ठी बताया जा रहा है, तो अगर अंगीठी होता यहाँ पर और यहाँ पर अग्निष्ठी का होता, अग्निष्ठिका नहीं, पर यहाँ पर छोटी की मात्रा लगाया जाता और का लिखा जाता, तब यह सही शब्द युग्म बनता, तो बी भी तो गलत है। आर्द्रक का आर्द्रक लिखा, ये सही है, तो यहाँ पर ऑप्शन थोड़ा, चलिए बी और सी दोनों ही यहाँ पर गलत हैं, ठीक है। आइए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। अग्निष्ठिका अग्निष्ठिका तत्सम शब्द है जिसका तद्भव रूप जो है अंगीठी है, तो अंगीठी का तत्सम अग्निष्ठिका होगा। इसी प्रकार श्रेष्ठी सेठ का तत्सम रूप है, तो विकल्प क्या है? बी और सी दोनों गलत युग्म दिए थे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव रूप नहीं है? तो चंद्रबिंदी आपको यहाँ पर दिख गई, ये तो होगा आपका तद्भव, तो ये तो तद्भव है, और इसका तत्सम बनाओगे तो क्या होगा? पाम। तो पाव यहाँ पर यानी पाव का पा, अच्छा पाद क्या होगा? पाद, ठीक है, पाँव का पाद, तो पाँव का हो गया पाद तत्सम। यहाँ पर पूछा तद्भव नहीं है, सायं लिखा हुआ है, तो सायं जो है ये तत्सम है अपने आप में, तद्भव नहीं है। किसका? साम। तो साम शब्द जो है तद्भव है, इसका तत्सम है जो है सायं, तो ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब है। सायं एक तद्भव नहीं है, तत्सम है, बी सही जवाब होगा। द्वार लिखा हुआ है, तो द्वार अपने आप में एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनाओगे तो द्वार होगा। क्या? द्वार। ठेठ भाषा में द्वार भैया, द्वार है ना, द्वार पे थोड़ा झाड़ू लगा दे, साफ सूफ हो जाए द्वार, है ना। तो द्वार क्या है ठेठ भाषा में, तो द्वार इसका तत्सम होगा। गृहस्थी है ना, लोग जनरली बोलते हैं अरे भैया घर गृहस्थी के सामान लाना है, गृहस्थी ना, तो गृहस्थी क्या है? एक गृहस्थी का तद्भव रूप है, गृहस्थी, पाँव का पाद है ही। तो द्वार एक तद्भव है, तत्सम द्वार होगा। साम एक तत्सम, साम एक तद्भव शब्द है, सायं हो जाएगा। गृहस्थी का गृहस्थी हो जाएगा, पाम का पाद होगा। ऑप्शन बी यहाँ सायं एक तत्सम शब्द होगा ना कि तद्भव, तो बी सही जवाब है। एकल शब्द का तद्भव रूप आपको बताना है। एकल शब्द का तद्भव रूप, एकल का तद्भव रूप क्या होगा? अकेला। तो अकेला एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम रूप एकल होगा। इसके बाद यहाँ पर ठेठ भाषा में लिखा हुआ है अकल, अकल बड़ी की भैंस है, तो अकल वाला यानी अकल इसका तत्सम होगा, अकल। अगला प्रश्न है कैवर्त। तो कैवर्त एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव क्या होगा, अर्थात किसका ये तत्सम है? तो केवट यहाँ पर एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम जो होता है वो कैवर्त होता है। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब है। अगला प्रश्न है गृध्र शब्द का तद्भव रूप, यानी किसका तत्सम है ये? तो गृध्र जो है किसका तत्सम है? गीध का। तो गीध यहाँ पर तद्भव होगा, इसका तत्सम गृध्र होगा। तो तत्सम क्या होगा? गृध्र। आगे बढ़ते हैं। सुष्ठी, तो सुष्ठी का तद्भव शब्द क्या होगा? तो सुष्ठी शब्द जो दिया है यहाँ पर, यह किसका तत्सम है? तो सोंठ, सोंठ शब्द यहाँ पर तद्भव है, इसका तत्सम होता है सुष्ठी। क्या होगा? सुष्ठी। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका बी जो है बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा।
नेक्स्ट, मक्खी। मक्खी शब्द दिया है तो मक्खी शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? मक्खी शब्द एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम रूप बन जाएगा मच्छिका, ऑप्शन डी। हल्दी शब्द का तत्सम रूप बताना है। हल्दी का क्या होगा? हरिद्रा। हरिद्रा नहीं, हरिद्रा, है ना, छोटी ई की मात्रा होगा रा पर, हरिद्रा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट वही हल्दी का हरिद्रा। अगला प्रश्न है हुलास। हुलास शब्द का तत्सम रूप आपको बताना है। हुलास एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम रूप बन जाएगा उल्लास। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब। अगला प्रश्न है नारियल। नारियल शब्द का तत्सम रूप आपको बताना है और नारियल का तत्सम रूप क्या होगा? नारियल का हो जाएगा नारिकेल। ऑप्शन यहाँ पर ए सही जवाब है। ठीक है, चलिए तो बाकी आप नारी नारिकेल दोनों दिया हुआ है। तो नारियल शब्द का तत्सम रूप नारिकेल हो और नारिकेल दोनों होता है। लोक सेवा आयोग ने अपने उत्तर संशोधित उत्तर पत्रक में ए और सी दोनों विकल्पों को सही उत्तर के रूप में स्वीकृत किया है। तो वैसे आपके ऑप्शन में अब जो आने वाला है वो नारिकेल ही आएगा, तो ध्यान दीजिएगा नारिकेल भी है, तो नारिकेल और नारिकेल जनरली क्या पढ़ते हो? नारिकेल पढ़ते चले आते हो, तो ध्यान देना है नारिकेल भी होता है। अगला प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है सींग। तो सींग शब्द का तत्सम रूप आपको बताना है। सींग का तत्सम रूप क्या होगा? तो सींग का तत्सम रूप हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब होगा, सींग का तत्सम श्रृंग होगा। अगला दिया हुआ है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव शब्द है? तद्भव शब्द तो ठेठ भाषा में जो जनरली जो बोलो वही तद्भव होगा। कोयल है ना, कोयल, कोयल को क्या आप कोकिल बोलती हो? कोकिल, कोकिल में संस्कृत कोकिल होगा तो तत्सम होगा कोकिल, तो कोयल यहाँ पर क्या है? तद्भव है। कोकिल इसका हो जाएगा तत्सम। ठीक है, बाकी आश्चर्य जो दिया हुआ है इस किसका तत्सम है? अचरज का, अचरज। उजाला भी एक तत्सम है, किसका? उजाला का। ठीक है, तो उजाला का तत्सम हो जाएगा उज्जवल। कंटक दिया हुआ है तो कंटक भी अपने आप में एक तत्सम शब्द है, किसका दोस्त? कांटा का। तो कांटा होगा तत्सम तद्भव, कंटक हो जाएगा तत्सम। तो यहाँ पर तद्भव पूछा था तो कोयल यहाँ पर तद्भव है, इसका तत्सम कोकिल होता है। अगला प्रश्न है अट्टालिका। यहाँ पर अट्टालिका का तद्भव रूप आपको बताना है। अट्टालिका का तद्भव रूप क्या होगा? अटारी होगा। ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव शब्द है?
तो भ्रमर दिया है तो समझते हो आप भंवरा, भंवरा तद्भव है, भ्रमर तत्सम, तो ये भ्रमर तत्सम होगा, तो ये नहीं होगा। नग्न दिया है तो नग्न किसका है? नंगा का। जल यहाँ पर होगा नहीं, तद्भव तत्सम। तीन दिया है तो तीन एक तद्भव शब्द होगा इसका। तत्सम यदि लिखोगे तो तृण होगा, ठीक है, तृण ही हो जाएगा तत्सम। तो यहाँ पर तद्भव ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब होगा, तीन एक तद्भव शब्द है। अगला प्रश्न दिया हुआ है करपर, करपर, चलिए करपर का तद्भव रूप आपको बताना है। तद्भव रूप करपर का, तो कपड़ा दिया है तो कपड़ा का तत्सम होता है करपट, तो करपट का तद्भव कपड़ा होगा। कपूर दिया है तो इसका होता है कर्पूर, गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्र, तो ये हो गया कर्पूर होगा, तो कर्पूर का होता है कपूर तद्भव। करकट लिखा है तो करकट भी एक तत्सम रूप है, किसका? केकड़ा का, ठीक है, तो केकड़ा का हो जाएगा तत्सम करकट। इसके बाद लिखा हुआ है खप्पर, तो खप्पर एक तत्सम है, किसका? खरपर का, नहीं खरपर, तो खरपर यहाँ पर क्या होगा? तत्सम रूप होगा। तो यहाँ पर जो है खप्पर आपका क्या हो जाएगा? तद्भव। तो खप्पर हो गया तद्भव, खरपर हो गया। पूछा क्या है? करपर, कर्पूर होता तब तो बन जाता, यहाँ पर इसलिए कुछ गलत दिख रहा भाई, आगे देखो, ठीक है, स्टार लगा दिया मतलब गलत है। गलत ये है कि यहाँ पर इनको कर्पूर वर्पूर रखना चाहिए था, या तो करपट कर लेते तब कपड़ा हो जाता, कर्पूर किए होते तो कपूर का होता। बाकी आप देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला है करपट शब्द का तद्भव रूप क्या होगा? तो करपट किसका है तत्सम रूप? तो करपट है कपड़ा का। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है करपट, करपट आ गया किसका? कपड़ा का, तो कपड़ा तद्भव, करपट तत्सम। ऑप्शन डी सही जवाब। निम्नलिखित में से कौन तत्सम शब्दों की जोड़ी नहीं है? तत्सम शब्द है दोनों, तो दोनों में जोड़ी में कौन सा गलत है? तो यहाँ पर ऑप्शन बी जो है वो गलत है, क्योंकि यहाँ पर दधि तो तत्सम शब्द है, क्योंकि दही, दही का तत्सम है दधि, तो दधि तो तत्सम है, लेकिन यहाँ पर भात दिया जो कि एक तद्भव हो जाता है। भात की जगह मान लीजिए इसी का तत्सम अगर हो जाता, भक्त लिखा होता है यहाँ पर, तब हो जाता कि दोनों यहाँ पर क्या है तत्सम तत्सम, बाकी सभी तत्सम है। मत्स्य है, मृग है, कर्म, विद्या, ज्ञान, क्षेत्र। तो ऑप्शन बी यहाँ पर गलत है जोड़ी। कौन सा शब्द युग्म तत्सम की दृष्टि से अशुद्ध है? तत्सम वाली जोड़ी भी यहाँ पर क्या है, अशुद्ध कौन सी है?
तो तृण है, दंड है, ये सभी क्या है? तत्सम है। कपाट है, एकादश है, राजपुत्र है, सुकर है, सभी तत्सम है। वत्स ये भी तत्सम है, लेकिन परख दे दिया यहाँ पर। परख जो है कि तद्भव शब्द हो जाता है। परख की जगह इसी का अगर रख दिए होते परीक्षा, है ना, तब ये सही जोड़ा हो जाता। या कोई दूसरा लिख देते करपाट, है ना, तब ये सही हो जाता। लेकिन यहाँ पर एक तद्भव शब्द, ये दूसरा तत्सम वाला है, तो जोड़ी सही नहीं है, बाकी सभी जोड़ी तभी तत्सम है। अगला प्रश्न है चूरन। चूरन का तत्सम शब्द आपको बताना है। चूरन का तत्सम रूप होगा चूर्ण, ऑप्शन बी। तो चूरन का तत्सम होगा चूर्ण, चमड़ा का तत्सम होगा चर्म, जबकि जो चक्षु दिया है आंख का पर्यायवाची शब्द है। कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? तत्सम शब्द कौन सा नहीं है? इंदु दिया है, तो इंदु जो है आप जानते हो पर्यायवाची, तो इंदु चंद्रमा का पर्यायवाची है। दिनेश दिया है तो दिन की ईश्वर यानी कि सूर्य का पर्यायवाची है। तो मनोज दिए हैं, मनोज अर्थात यहाँ पर कामदेव है, मनोज कामदेव का पर्यायवाची है। और रात दिया हुआ तो रात यहाँ पर आपका तद्भव शब्द है, ना कि तत्सम, क्योंकि इसका अगर आप तत्सम बनाओगे तो तत्सम होता है रात्रि। तो सही जवाब यहाँ पर डी है, रात एक तत्सम शब्द नहीं है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है तिक्त। तो तिक्त जो शब्द है ना, ये किसका तत्सम है, अर्थात इसका तद्भव रूप आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब बनेगा तीता। तो तीता यहाँ पर एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम हो जाएगा तिक्त। ऑप्शन यहाँ पर ही सही जवाब है। तो तीता का तिक्त होगा। अगर तीखा शब्द है तो तीखा तद्भव, इसका तत् जो आप वो तत्सम बनाओगे वो तीक्ष्ण होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, तद्भव शब्द निर्दिष्ट कीजिए, यानी तद्भव शब्द की आपको पहचान करनी है। पहला दिया हुआ है आधा, तो आधा एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम आप बनाओगे तो अर्ध इसका तत्सम होगा। कूप अपने आप में एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव क्या होगा? तो कुआं, तो कुआं का तत्सम है कूप। बाकी व्योम वगैरह तो पर्यायवाची में आ जाएंगे। तो ऑप्शन यहाँ पर तद्भव पूछा था, तो ऑप्शन ए सही जवाब। अगला प्रश्न है तत्सम शब्द की आपको पहचान करनी है, तत्सम शब्द कौन सा है? तो लिखा है पहला यहाँ पर ऑप्शन ए में क्लिष्ट। तो क्लिष्ट अपने आप में पहला तो गलत है, वर्तनीय इसकी अशुद्ध है, है ना। यहाँ पर क्लिष्ट अगर लिखा होता टा की ठा की जगह टा होता तब तो यह शुद्ध वर्तनी होती, तो ये पहली बात तो ऐसे गलत हो गया। कठोर शब्द एक अपने आप में एक तत्सम शब्द है और कठिन भी तत्सम। चलिए थोड़ा डिस्प्यूटेड प्रश्न है ये। केंद्रीय हिंदी निदेशालय शिक्षा विभाग मानव संसाधन शिक्षा मंत्रालय का विभाग है केंद्रीय हिंदी निदेशालय। तो इसके अनुसार तत्सम शब्दकोश जो इसका है वो जिसके अनुसार यहाँ पर कठोर और कठिन दोनों शब्द जो है तत्सम शब्द बताए गए हैं। तो बी और सी आपका दोनों सही जवाब यहाँ पर होगा, कठोर और कठिन दोनों तत्सम शब्द है।
विकल्प बी और सी दोनों तत्सम शब्द हैं, तो लोक सेवा आयोग ने प्रारंभिक उत्तर पत्रक में इस प्रश्न का उत्तर विकल्प ए दिया था, किंतु माननीय उच्च न्यायालय ने कहा ना कि पहली बात तो वर्तनी अशुद्ध है और बी और सी यहाँ पर क्या है, तत्सम शब्द होगा, यानी कठोर और कठिन दोनों अपने आप में एक तत्सम शब्द है। ढीठ, तो ढीठ शब्द का तत्सम रूप आपको बताना है। ढीठ का तत्सम रूप क्या होगा? सही जवाब होगा धृष्ट। ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब। अगला प्रश्न वही है, ढीठ का आपको बताना है, तो धृष्ट होगा ऑप्शन बी। तत्सम शब्द की पहचान करनी है कि तत्सम शब्द कौन सा है। सही जवाब यहाँ पर बन जाएगा व्याघ्र। व्याघ्र एक तत्सम शब्द है, किसका? बाघ का। तो बाघ एक तद्भव है, तत्सम व्याघ्र होगा, जो कि यहाँ पर लिखा भी है आपका बाघ। अगला प्रश्न है तद्भव शब्द। तद्भव शब्द की पहचान करनी है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है मानव। मानव एक अपने आप में तत्सम शब्द है, किसका? मनई का। तो मनई एक तद्भव शब्द है और मानव हो जाएगा तत्सम। ऑप्शन यहाँ पर बी बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा। और मानव भी अपने आप में क्या, ओ, मनुष्य भी अपने आप में क्या है? तो मनुष्य तत्सम है, मन, मानव भी है। मनई का होगा मानव तत्सम, और मनुष्य किसका तत्सम है? तो मनुष्य है किसका? मानुष। मानुष शब्द यहाँ पर क्या है? तद्भव है, इसका तत्सम मनुष्य होता है। अगला प्रश्न है दीठी। तो दीठी शब्द का तत्सम रूप, दीठी का होगा दृष्टि। ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब है। अगला प्रश्न है 94 नंबर, मुदरी लिखा है मुदरी, तो मुदरी का तत्सम रूप क्या होगा? मुदरी का क्या होगा? मुद्रिका। ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब। कौन सा शब्द तत्सम शब्द है? तत्सम शब्द की पहचान करनी है। शुश्रूषा अपने आप में एक तत्सम शब्द है। शुश्रूषा तत्सम है। सुन्नर अपजस तथा अक्षर तद्भव शब्द है, जिनके क्रमशः यानी सुन्नर का सुंदर होगा तत्सम, अपजस का अपयस तत्सम होगा और अक्षर का तत्सम अक्षर होगा। तो अक्षर का तत्सम अक्षर। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द है? तत्सम शब्द सांप एक तद्भव है, सर्प बन जाता है तत्सम इसका क्या? सर्प। तो यहाँ पर तत्सम पूछा है, डी आपका सही जवाब होगा, विस्मय एक तत्सम शब्द है। आगे बढ़ते हैं दोस्त, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब होगा, मुमुक्ष एक तत्सम शब्द है। गधा का तत्सम रूप आपको बताना है। गधा का तत्सम रूप गर्दभ। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब होगा, गर्दभ है। ध्यान से देखना है, ना कि गदर्भ लगा के चले आओ गलती से, तो गर्दभ होगा।
प्रिय का तत्स तद्भव रूप आपको बताना है। प्रिय, प्रिय एक तत्सम रूप है, किसका? पिया का। तो पिया हो गया तद्भव शब्द और इसका तत्सम रूप हो जाएगा प्रिय। तो ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न 101 है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी नेह एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम रूप क्या बनता है? स्नेह। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा तद्भव शब्द है? तद्भव। सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन ए पंख। पंख एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है पक्ष। पृष्ठ एक तत्सम शब्द है जिसका तद्भव होता है पीठ। लज्जा भी एक क्या है? तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होता है लाज। तो लाज का तत्सम लज्जा, पक्ष का तत्सम पंख, यानी पंख तद्भव शब्द है, इसका पर तत्सम हो जाएगा पक्ष। पीठ एक तद्भव होगा, तत्सम पृष्ठ होगा। अगला प्रश्न है कि तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तो तद्भव शब्द यहाँ पर कौन सा है? ऑप्शन बी निडर एक तद्भव शब्द है। निडर तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होता है? निर्भय। 104 है, पक्ष का तद्भव रूप क्या होगा? तो पक्ष का तद्भव रूप हो जाएगा पंख, ऑप्शन सी। पंछी यहाँ पर दिया हुआ है तो पंछी का आप जानते हो हो जाएगा पक्षी तत्सम। तो पक्ष का तत्सम पंख, यानी पंख एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम रूप पक्ष पक्ष होगा और पंछी यहाँ पर तद्भव शब्द है, इसका तत्सम रूप हो जाएगा पक्षी। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द की पहचान करनी है। तत्सम शब्द सही जवाब यहाँ पर है ऑप्शन बी सप्तशती। सप्तशती एक तत्सम शब्द है, तो इसका तद्भव रूप कौन सा है? तो सतसई। तो सतसई और सतसई का तत्सम सप्तशती। सप्तशती तत्सम शब्द है, इसका तद्भव शतसई होगा। शक्कर तो का शर्करा हो जाएगा तत्सम, होली का होलिका होगा और मोती का मौक्तिक होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव शब्द है? तो तद्भव शब्द यहाँ पर कौन सा है? कोयल। कोयल एक तद्भव शब्द है, ऑप्शन डी सही जवाब होगा। इसका तत्सम हो जाएगा कोकिल। भ्रमर तत्सम है, ये भंवरा का है, भंवरा का। और इसके अलावा यहाँ पर दिया है व्याघ्र है, तो व्याघ्र किसका है? बाघ का तत्सम रूप है। क्षीर तो क्षीर हो जाएगा खीर का तत्सम रूप।
निम्नलिखित शब्दों में से नया का तत्सम रूप क्या है? नया, नया का तत्सम रूप, तो नया एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है नव्य। ऑप्शन यहाँ पर ही सही जवाब। निम्नलिखित तत्सम तद्भव शब्द के मेल की दृष्टि से शुद्ध युग्म कौन सा है? तत्सम तद्भव। पहला यहाँ पर दिया है हरिद्रा। हरिद्रा का हरिद्वार बताया जा रहा है, तो हरिद्रा का हरिद्वार ना होकर के क्या होना चाहिए था? हल्दी, क्योंकि हल्दी का तत्सम रूप है हरिद्रा, तब यह सही होता, इसलिए गलत हो गया। पृष्ठ का यहाँ पर पन्ना बताया गया है जो कि बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब होगा। तो पन्ना का तत्सम पृष्ठ है। यहाँ पर पर्यंक लिखा है और परख का तत्सम बताया जा रहा है, तो ये पर्यंक जो है वो पलंग का होता है, पलंग का तत्सम होता है पर्यंक, इसलिए गलत है। चुल्ली का चूल्हा, तो चुल्ली का चूल्हा, तो चूल्हा एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम रूप बनता है चुल्ली, ना कि चुल्ली। संस्कृत के वह शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त होते हैं क्या कहे जाते हैं? तो ज्यों के त्यों बिल्कुल संस्कृत जैसा है ना, तो सिंपल सी बात क्या हो जाएगा? तत्सम शब्द। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब होगा। संस्कृत के वह शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त होते हैं तत्सम कहे जाते हैं, जबकि संस्कृत के वह शब्द जो हिंदी में आकर परिवर्तित हो गए तद्भव कहे जाते हैं। निम्नलिखित में तत्सम शब्द की पहचान कीजिए। सही जवाब यहाँ पर बनेगा तत्सम शब्द है ऑप्शन डी तीर्थ। तीर्थ एक तत्सम शब्द है, तो इसका तद्भव क्या होता है? तीर्थ, और तीर्थ का तत्सम तीर्थ। निम्नलिखित में से कौन तद्भव शब्द है? तद्भव शब्द कौन सा है? ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है प्रभाकर। तो प्रभाकर एक तद्भव शब्द है। प्रभाकर कुछ गलत दिख रहा है यहाँ पर लग रहा है। प्रभाकर सूरज, तो सूरज तो सूर्य का, तो सूर्य का तद्भव यहाँ पर होगा सूरज दिवाकर। एक मिनट, कुछ गलत दिए यहाँ पर। चलिए इस प्रश्न को आप छोड़ दीजिए। यहाँ पर जो है ऑप्शन डी आप लगाइएगा कि कौन तद्भव होगा, तो यहाँ पर सूर्य एक तत्सम हो जाएगा और सूरज तद्भव हो जाएगा, ठीक है। बाकी जो भी हो ये सभी आप जानते हो, दिवाकर दिनकर ये सभी किसकी सूर्य के पर्यायवाची। अंगीठी अंगीठी कहाँ छाप दिया, चलिए आगे देखो यहाँ पर। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन तद्भव शब्द है? अच्छा फिर रिपीट कर दिया वही प्रश्न।
चलिए ये भी, इसका भी आंसर क्या हो जाएगा? सूरज, क्योंकि किसका है? सूर्य का है। बाकी जो भी आंसर, अच्छा यहाँ पर सही दिया है। चलिए सूरज तद्भव शब्द है, इसका तत्सम रूप सूर्य है। दिनकर, दिवाकर तथा प्रभाकर सूर्य के पर्यायवाची शब्द हो जाते हैं। तो प्रश्न डिट्टो सेम है, तो आप इस प्रश्न को आप एलिमिनेट कर दीजिए, ठीक है। प्रश्न वही है, इसको हटा लीजिएगा, तो इसका एग्जैक्ट आंसर यही है सूरज। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द नहीं है? तत्सम शब्द कौन सा नहीं है? अगला प्रश्न 111 है, निम्नलिखित में से कौन तद्भव शब्द है? तो तद्भव शब्द यहाँ पर कौन सा है? ऑप्शन आपका डी सही जवाब होगा। सूरज एक तत्सम तद्भव शब्द होगा और इसका तत्सम हो जाएगा सूर्य, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब। कुछ गलत दिया यहाँ पर। चलिए अंगीठी का तद्भव, अंगीठी तद्भव शब्द है, तत्सम अंगीठिका है, तो यहाँ पर थोड़ा सा कुछ गलत दिया। चलिए आंसर इसका डी होगा, ठीक है। बाकी इसका एक्सप्लेनेशन कहाँ से छापा है कुछ, चलिए आगे देखो। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? अच्छा डिटो प्रश्न है क्या? चलिए प्रश्न वही है, आंसर यहाँ पर कहीं कुछ गलत कर दिया है, बाकी डी यहाँ पर वही होगा, ठीक है। ये बिल्कुल सही यहाँ पर दिए हैं। तो ग्यारह को आप क्या करिएगा, हटा दीजिएगा, एक सौ बारह की तरह बिल्कुल है सेम। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्त। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द नहीं है, अर्थात तद्भव होगा। तो यहाँ पर आँख दिया है, चंद्रबिंदी है, तो आँख ही हो जाएगा तद्भव, यह तत्सम नहीं होगा किसी भी हाल में। तो ऑप्शन ए सही जवाब बन जाएगा। तो आँख तद्भव शब्द है, इसका तत्सम रूप जो है वो अक्षी होता है। नयन, नेत्र और दृग ये सभी आँख के पर्यायवाची हो जाते हैं। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द नहीं है? तो यहाँ पर लिखा है मृतिका, तो मृतिका एक तत्सम रूप है, ठीक है। किसका? मिट्टी का, तो मिट्टी का है ये। विकार रूप भी क्या है? एक तत्सम रूप है, किसका? बिगाड़ का, तो बिगाड़ का है ये तत्सम शब्द, ठीक है। तो बिगाड़ का तत्सम विकार है, मिट्टी का मृतिका है। कपाट, तो कपाट क्या है आपका? एक तत्सम रूप हो जाता है, किसका? किवाड़ का। तो किवाड़ यहाँ पर क्या है? तद्भव रूप है और इसका तत्सम कपाट है। और यहाँ पर तत्सम नहीं है पूछा है, तो कपाट भी तत्सम हुआ, तो यह भी नहीं आंसर होगा। कपूर दिया है, तो कपूर एक तत्सम नहीं है, तो ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब होगा, क्योंकि कपूर एक तत् तद्भव यानी तत्सम ना होकर के तद्भव शब्द है और इसका तत्सम बन जाता है क्या? कर्पूर।
तो कपूर एक तद्भव होगा, इसका तत्सम कर्पूर होगा, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से तद्भव यानी तत्सम शब्द आपको बताना है। तत्सम शब्द यहाँ पर पहला दिया हुआ है कान। क्या दिया हुआ है? कान। तो कान एक तद्भव है, इसका तत्सम होता है कर्ण। जीभ एक तद्भव है, इसका तत्सम हो जाता है जिह्वा। ठीक है, क्या हो जाएगा? जिह्वा। दांत के ऊपर चंद्रबिंदी यहाँ पर लगी है तो ये भी क्या है? तद्भव रूप है। अच्छा, तत्सम शब्द पूछा यहाँ पर, तद्भव ये भी है, इसका क्या हो जाता है? दंत। तो दंत हो जाएगा तत्सम। और मुख, मुख है ना, तो मुख यहाँ पर आपका तत्सम शब्द होगा। किसका? मुंह का। तो मुंह होता है आपका तद्भव रूप और इसका तत्सम होता है मुख, इसलिए ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है। बाकी यहाँ पर उल्टा है, कान का कर्ण होगा, जीभ का जिह्वा है, दांत का दंत होगा, लेकिन यहाँ पर मुख एक तत्सम है, तो तत्सम पूछा है, ऑप्शन सी सही जवाब। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन शब्द तद्भव शब्द है? तद्भव शब्द कौन सा है? तो तद्भव के लिए यहाँ पर आपको चंद्रबिंदी दिख गई, आंख मूंद के लगा दीजिएगा। भंवरा यहाँ पर तद्भव शब्द है, इसका तत्सम शब्द होता है भ्रमर। तो भंवरा तद्भव है, इसका तत्सम भ्रमर होता है। मधुप और मधुकर ये भंवरे के क्या है? पर्यायवाची है। श्रृंगार शब्द का तत्सम क्या बनेगा? श्रृंगार शब्द का तत्सम क्या होता है? सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन सी श्रृंगार। अगला है खंडहर। तो खंडहर का तत्सम शब्द कौन सा होगा? खंडहर का तत्सम शब्द खंडगृह होगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है देवर। देवर का तत्सम शब्द क्या होगा? देवर का तत्सम शब्द दिवर होगा, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न वही है, देवर का तत्सम रूप क्या है? देवर, ऑप्शन ए। मक्खन, मक्खन का तत्सम शब्द क्या होगा? तो मक्खन का तत्सम शब्द क्या बनेगा? ऑप्शन बी मृक्षण। तो मक्खन का तत्सम शब्द मृक्षण होता है। मान लीजिए आपके ऑप्शन में मृक्षण ना हो तो मंथज दिया होगा, तो मंथज भी होगा। निम्नलिखित में तत्सम शब्द क्या बनेगा? यानी यहाँ पर आपको तत्सम शब्द की पहचान करनी है। पहला दिया हुआ है करोड़, तो करोड़ एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम हो जाता है कोटि। अगला है तेल, तो तेल क्या है? तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होगा तैल। पीपल दिया है तो पीपल भी क्या है आपका? तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है पिप्पल। क्या होगा? पिप्पल। अगला है दिन, तो दिन एक क्या है आपका?
तत्सम शब्द हो जाता है। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही जवाब बन जाएगा। पीपल शब्द का तत्सम बताना है तो पीपल पीपल का क्या होगा? पीपल, ऑप्शन ए। अगला है निम्नलिखित शब्दों में से एक तद्भव शब्द कौन सा नहीं है? तुरंत दिया है तो तुरंत क्या है? तद्भव शब्द है। तो तत्सम यहाँ पर ऑप्शन डी आपका सही जवाब होगा। तत्सम क्या है यहाँ पर? खरपर। किसका तत्सम है? तो खपड़ा, खपड़ा, खपड़ा। कपड़ा का करपट होता नहीं तो करपट, करपर लग जाओ, ठीक है। यहाँ पर खपड़ा है और कपड़ा का करपट होता है तो खपड़ा है तो खपड़ा का खरपट ना होकर खरपर है, ध्यान दीजिएगा। नहीं तो मान लो ऑप्शन में यहाँ खरपट लिखा होता और खरपर, तो आप पढ़ के आए हो कि कपड़ा का होता है करपट और खपड़ा का हो जाएगा खरपट, तो खरपट नहीं खरपर होगा, ठीक है। ऑप्शन डी आपका सही जवाब बन जाएगा। खरपर तत्सम शब्द है तो इसका तद्भव शब्द होगा खपड़ा या खप्पर। तुरंत तद्भव शब्द है, इसका तत्सम त्वरित होता है, जबकि आज तद्भव शब्द है, इसका तत्सम अद्ध होगा। धीरज तद्भव है, तत्सम धैर्य होगा। नीचे दिए गए तत्सम तद्भव शब्दों के युग्म में से कौन सा युग्म त्रुटिपूर्ण है, गलत है? तो क्षीर दिया है, क्षीर का यहाँ पर तद्भव खीर है, तो बात बिल्कुल सही है। तो खीर का तत्सम क्षीर होता है, बिल्कुल सही है। इसके बाद लिखा हुआ है दही है, तो दही तद्भव है, इसका तत्सम क्या होता है? दधि होता है, दधि धा होता है, तो दधि होगा ना कि दही। तो यह वाला गलत है। यहाँ पर कौन सा युग्म त्रुटिपूर्ण है, गलत है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा। बाकी दूध का दुग्ध होता है तत्सम, यह भी सही है। घी का घृत होगा, यह भी सही है। नीचे दिए गए तत्सम तद्भव युग्म में कौन सा युग्म त्रुटिपूर्ण है, गलत है? तत्सम तद्भव। पहला दिया है यहाँ पर बैन, तो बैन का वचन है, यह बात बिल्कुल सही है। तो बैन का बैन तद्भव है, इसका तत्सम वचन होता है, बिल्कुल सही है। कपड़ा दिया है तो कपड़ा का आप जानते हो करपट होता है, करपट होता है। और कपाट जो है बेसिकली किवाड़, अगर किवाड़ यहाँ पर लिखा होता तब कपाट तब सही होता। तो यह क्या है युग्म? त्रुटिपूर्ण है। कपड़ा का करपट होता है जबकि किवाड़ का कपाट होता है। तो पहला यहाँ पर सही है, दूसरा गलत है, तो गलत ही पूछा गया है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा। पुराना का तत्सम पुराण होगा, गहरा का तत्सम गंभीर होगा। निम्नलिखित तत्सम तद्भव शब्दों के युग्म में से कौन युग्म त्रुटिपूर्ण है? तो घी का तत्सम घृत होगा, बिल्कुल सही है। और ऊंट है, ऊंट का तत्सम ऊष्ट्र होता है, और यहाँ पर केवल लिखा है ऊट्र, ऊष्ट्र होगा। तो ऑप्शन बी यहाँ पर त्रुटिपूर्ण है, तो ऑप्शन बी सही जवाब बन जाएगा। तुरंत का त्वरित होता है तत्सम, तीता का तिक्त होता है, तो ऑप्शन बी यहाँ गलत है, यही सही जवाब बनेगा।
इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तत्सम नहीं है। बी दिया है तो यह घोड़ा का तत्सम है, तो घोड़ा तद्भव तत्सम घोटक होगा। आग का अग्नि लिया है यहाँ पर, तो आग का अग्नि है, यह भी सही है, तत्सम शब्द है। घट लिखा है तो ये भी तत्सम शब्द है घड़ा का, तो घड़ा तद्भव है और घट क्या है? तत्सम है। मोती अपने आप में क्या है? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम हो जाता है मौक्तिक। क्या होता है? मौक्तिक। तो इसलिए ऑप्शन बी, ऑप्शन डी यहाँ सही जवाब होगा। मोती एक तत्सम शब्द नहीं है, तद्भव शब्द है। अगला है यहाँ पर पलंग। पलंग शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? ऑप्शन यहाँ पर ए लिखा है पलंगा है, प्लवंग है। ऑप्शन सी आपको आगे दिखेगा, दैट इज पर्यंक है, और ऑप्शन डी पटल है। क्या होगा? तो पलंग का क्या होता है? पर्यंक। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है पलंग। पलंग का तत्सम रूप अभी देख रहे हो पर्यंक। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही जवाब बनेगा। निम्नलिखित तत्सम तद्भव शब्दों में, शब्दों के युग्म में कौन सा त्रुटिपूर्ण है? गोबर एक तद्भव शब्द है, तत्सम बनेगा गोमय, बिल्कुल सही है। खीर तद्भव तत्सम क्षीर होगा, यह भी सही है। पटरी का यहाँ पर पर्यंक बताया गया है जो कि गलत है। पटरी का नहीं है तत्सम, किसका है? पलंग का भी पढ़ के आ रहे हो। पलंग का, पलंग का तत्सम होता है पर्यंक, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पर त्रुटिपूर्ण है, यही सही जवाब बन जाएगा। सौत, तो सौत एक तद्भव शब्द है, तत्सम हो जाता है सपत्नी, तो यह भी सही है। ऑप्शन सी यहाँ सही जवाब बनेगा, यही ऑप्शन त्रुटिपूर्ण है। इनमें से एक शब्द तद्भव शब्द है, तो ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब होगा। तद्भव जो है यह कपास है। कपास का तत्सम क्या होता है? करपास होता है। कपास तद्भव शब्द है, तत्सम करपास होता है। दिन तत्सम है, तत्सम अंधकार है, इसका तद्भव अंधेरा होगा तो अंधेरा का तत्सम अंधकार होगा। कंधा दिया है तो कंधा तद्भव शब्द है, इस कंध क्या है? तत्सम होगा। अखरोट, अखरोट शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? अखरोट का तत्सम, अखरोट का तत्सम अछोट होगा। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब होगा। अछवाट लिखा है तो यह भी तत्सम शब्द होता है, और किसका तत्सम? तो ये अखाड़ा होता है, अखाड़ा, तो अखाड़ा का तत्सम है अछवाट, जबकि अखरोट का तत्सम होता है अछोट। तो ऑप्शन बी सही जवाब। अगला प्रश्न है अकार्य। अकार्य शब्द का तद्भव रूप क्या होगा? तो काज का कार्य है और अकार्य किसका होगा? तो अकाज का होगा। ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब है।
अगला प्रश्न है टकसाल, तो टकसाल का तत्सम रूप क्या होगा? टकसाल का तत्सम रूप होगा टंकशाला। ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है इनमें से तत्सम रूप की पहचान करनी है, यानी तत्सम शब्द कौन सा है? सही जवाब बन जाएगा। अब जैसे पहला देखो तो पहला भैंस लिखा है, भैंस एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है महिषी। बारह, बारह, ठीक है, तो बारह का क्या होगा भाई? चौथा है, चतुर्थ होगा तो बारह है, द्वादश होगा, तो द्वादश होगा तत्सम। सच, तो सच शब्द कैसा है? तो सच एक तद्भव शब्द है, तत्सम इसका क्या बनेगा? सत्य। तो सत्य हो गया तत्सम और सच हो गया तद्भव। लेकिन यहाँ पर पाद दिया है, तो पाद यहाँ पर क्या होगा आपका? तत्सम रूप है, किसका, किसका तत्सम है? तो पैर होगा तद्भव, तत्सम हो जाएगा पाद। ठीक है, पैर दिया हो या पांव दिया हो, तो पांव या पैर जो भी दिया हो उसका तत्सम पाद होगा, ध्यान दीजिएगा। तो ऑप्शन डी सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्त गोबर। गोबर का तत्सम रूप आपको बताना है। तो गोबर का तत्सम रूप होता है गोमल या गोमय होगा। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब है। तो गोमय दिया हो या गोमल दिया हो, गोमय या गोमल। अगला प्रश्न है माँ। माँ, माँ ही प्यारा शब्द है, तो माँ का यहाँ पर आपको बताना है माँ का तत्सम रूप। माँ का तत्सम रूप क्या बनेगा दोस्त? सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन ए मातृ। तो माँ का तत्सम रूप होगा मातृ। यदि मातृ ऑप्शन में ना दिखे, जनरली आपको ऑप्शन में मातृ ही दिखेगा, ना दिखे बाई चांस अम्बा लिखे तो अम्बा लगा दीजिएगा। तो माँ का तत्सम मातृ अथवा अम्बा होगा। माँ शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? तो माँ का यहाँ पर क्या है? मातृ, ऑप्शन सी। डॉक्टर हरदेव बहारी कृत ए और यहाँ पर आपको ऑप्शन सी भी दिया है, माता या, तो यहाँ पर डिस्प्यूटेड रहा क्या? डॉक्टर हरदेव बाहरी कृत राजपाल हिंदी शब्दकोश के अनुसार माँ का, माँ शब्द का तत्सम शब्द माता या मातृ दोनों है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपने उत्तर पत्रक में इस प्रश्न का उत्तर विकल्प सी माना था, किंतु माननीय उच्च न्यायालय के आदेश के बाद जारी अंतिम उत्तर पत्रक में आयोग ने इस प्रश्न के लिए दो उत्तरों ए और सी को सही माना है। तो माननीय उच्च न्यायालय का आदेश रहा। तो मातृ दिया हो या माता दिया हो, ठीक है, तो आप लगाइए, क्योंकि हाई कोर्ट ने मान लिया माँ शब्द का तत्सम माता भी होता है। तो आपके ऊपर है एग्जाम में अकॉर्डिंग टू ऑप्शन। अगला प्रश्न है खाट। खाट का तत्सम रूप आपको बताना है दोस्त। खाट का तत्सम हो जाता है खटवा, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है पनही। तो पनही शब्द क्या है? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या बनेगा? तो पनही का हो जाएगा तत्सम उपानह, ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब है।
पनही का तत्सम उपहना है, पर्ण एक तत्सम शब्द है, तो पान तद्भव है, तो पान का तत्सम पर्ण होगा और पान का जो है पर्यायवाची तांबूल होगा, तो तांबूल जो है पान का पर्यायवाची है। पर्णहि, तो पर्णहि का इससे कोई साम्य नहीं है जो ऑप्शन में दिया। अगला है आपका पर्ण, पर्ण का तद्भव शब्द, सिंपल सी बात, पान, पान यानी पन्ना, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ सही जवाब होगा। तो पर्ण क्या है? पर्ण तत्सम रूप होगा किसका? तो पान का भी पन, पर्ण होगा और पन्ना, तो पन्ना का भी क्या है? तत्सम पर्ण होगा। अगला है आपका पोखर, पोखर का तत्सम रूप आपको बताना है। तो पुष्कर एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता, माफ कीजिए, पोखर एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है पुष्कर, तो ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है दोस्त, दाहिना क्या है? दाहिना, तो दाहिना का तत्सम रूप क्या होगा? दाहिना का तत्सम रूप दक्षिण, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न पूछा गया सुई, तो सुई एक तद्भव रूप है, इसका तत्सम शब्द क्या बनेगा? तो सुई का तत्सम होता है सूची, क्या होता है? सूची, ऑप्शन सी सही जवाब है। और सूची ना हो ऑप्शन में आपको सूचिका भी दिख सकता है, तो सूच या सूचिका। अगला दिया है हस्त, तो हस्त का तद्भव शब्द क्या होगा? यहां पर आपका सही जवाब बन जाएगा हस्त का तद्भव शब्द। तो हाथ, हाथ एक तद्भव है, तत्सम हस्त होता है, ऑप्शन सी सही जवाब है। दूसरा यहाँ पर हाथी दिया है, तो हाथी भी एक तद्भव शब्द है, यहाँ पर इसका तत्सम होता है हस्ती। अधोलिखित में कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो हाथ आप जानते हो तद्भव शब्द है, है तत्सम नहीं है, इसका तत्सम होता है हस्त। ऊपर देख रहे आगे बढ़ते हैं। ससुर शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? ससुर का तत्सम रूप हो जाएगा स्वसुर, ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव शब्द है? तो ससुर अभी पढ़ के आ रहे हो, ससुर का तत्सम क्या होता है? स्वसुर, ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब। तो ससुर का तत्सम ससुर होगा। कृष्ण का तद्भव जो है वो कान्ह है, यानी कान्ह अगर लिखा है तो कान्ह का होगा तत्सम कृष्ण, या किशन लिखा है तो इसका तत्सम कृष्ण होगा। गायक शब्द का तत्सम गवई, यानी गायक एक तत्सम शब्द है, गवैया जो क्या हो जाएगा तद्भव, तो गवैया का तत्सम गायक होगा। और दिया हुआ है जत्था, तो जत्था हो जाएगा तद्भव, तत्सम हो जाएगा यूथ। अगला प्रश्न है, इनमें से तत्सम शब्द का चयन करना है। तो यहाँ पर तत्सम शब्द क्या होगा? दिन, दिन एक तत्सम शब्द है।
दिन तत्सम शब्द है, केंद्रीय हिंदी निदेशालय शिक्षा विभाग मानव संसाधन मंत्रालय, जिसका नाम अब शिक्षा मंत्रालय है। तो इसके अनुसार जो है तत्सम शब्दकोश के अनुसार दिन तथा दिवस दोनों तत्सम शब्द हैं। तो दिन हो ऑप्शन में या दिवस, वो तत्सम शब्द होंगे। कर्ण का तत् तो कर्ण जो है ये तद तद्भव शब्द यानी कान जो है तद्भव है, कर्ण जो है तत्सम होगा। बाहर तद्भव है, तत्सम बाह्य होगा। जमुना तद्भव रूप है और तत्सम रूप इसका हो जाएगा यमुना। अगला प्रश्न है ईख। तो ईख का तद्भव शब्द यानी ईख एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम रूप क्या होगा? तो ईख का हो जाएगा तत्सम इक्षु, ऑप्शन सी। ईख का तद्भव, एक तद्भव शब्द है, तत्सम इक्षु होगा। गन्ना ईख का पर्यायवाची होता है। अगला है निम्नलिखित में से तद्भव शब्द अटारी का तत्सम रूप क्या होगा? तो अटारी का तत्सम क्या बनेगा? अटारी का तत्सम होता है अट्टालिका। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब बन जाएगा। निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तद्भव शब्द यहाँ पर बंदर है, ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब हो जाएगा। बंदर एक तत्सम है, तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बंदर यानी बानर होता है, तो वह बंदर का तत्सम वानर होगा। भ्रमर लिखा है तो भंवरा होता है, भंवरा लिखा हो या भंवरा, ठीक है, भंवरा भी होगा, ठीक है, तो भंवरा भ्रमर होगा या भंवरा। तो इसके बाद लिखा है पवन, ठीक है, तो पवन शब्द क्या है? तत्सम है, किसका? हवा का। इनमें से तद्भव शब्द की पहचान करनी है, तो सिंपल सी बात, बंदर का बानर। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब है। पलंग का पर्यंक होता है, पलंग का पढ़े हो, पवन दिया है हवा का होगा। अगला प्रश्न है तद्भव से तत्सम बने सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए। हाथ एक तद्भव है, इसका तत्सम होता है हत्ता नहीं, तो हाथ का क्या है? हस्त होगा तत्सम। तो यहाँ पर पहला युग्म जो है वो क्या है? गलत है। दूसरा दिया है रत्ता रात, तो रत्ता रात ये भी सब गलत है, क्योंकि रात तो तद्भव शब्द होगा और इसका तत्सम होता है रात्रि। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर दिया है पत्ता का पत्र बताया जा रहा है, तो पत्ता तद्भव होगा, पत्र तत्सम होगा, बिल्कुल सही है। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब बन जाएगा। नाच दिया है और नच्चा दिया है, तो यहाँ पर नाच जो है ये सब अपने आप में वर्तनी अशुद्ध है। नाच होता है और नाच का होता है तत्सम नृत्य।
अगला प्रश्न है आखर। आखर शब्द का तत्सम रूप कौन सा है? यहां पर आपका सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन बी अक्षर। आखर तद्भव शब्द है, इसका तत्सम अक्षर होता है, जबकि अच्छी, अम्ब तथा अद तत्सम शब्द है। आंख अच्छी का है, अम्मा अम्ब का है। आज का तत्सम अद्ध होगा, अम्मा का अम्ब है, आंख का अच्छी है। अगला है, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द की पहचान करनी है। तत्सम शब्द कौन सा है? उच्च एक तत्सम शब्द है, किसका है? ऊंचा। तो ऊंचा एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है उच्च। ऑप्शन यहाँ पर ही सही जवाब है। दूसरा आकाश दिया है तो आकाश का होता है आकार्य, आकाश का तत्सम आकार्य होगा। अनी दिया है तो अनि का तत्सम होता है अणि, अनि का तत्सम अणि। सिख, तो सिख क्या है? एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है शिष्य। अगला प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द कौन सा है? तद्भव शब्द दक्षिण एक तत्सम शब्द है और इसका दाहिना जो है तद्भव होगा। खटवा, तो खटवा किसका है? खाट का। खाट शब्द तद्भव है, तत्सम खटवा होगा। खरजूर लिखा है तो खरजूर किसका होगा? तत्सम खजूर का। खजूर एक तद्भव है, खरजूर तत्सम होगा। दाहिना का तत्सम दक्षिण, खाट का तत्सम खटवा। घड़ा, घड़ा शब्द यहाँ पर आपका तद्भव शब्द है, ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब बन जाएगा। इसका तत्सम क्या होता है? घट। तद्भव से तत्सम बनी सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए। तद्भव से तत्सम बने। कान का यहाँ पर पहला दिया हुआ है कर्ण, तो कान का कर्ण, यहाँ पर कान का कर्ण होता है कर्ण लिखा है, कान का होता है कर्ण, तो पहला गलत युग्म है। ओठ का ओष्ठ लिखा है, तो ओठ का होता है ओष्ठ, तो यहाँ पर ओ की जगह हो लिखा है, तो इसलिए वह गलत है। आंख एक तद्भव, इसका तत्सम होता है, ये भी शुद्ध लिखा है, अच्छी होता है, तब यह सही होता है, ये भी गलत है। नाक का नासिका, यह युग्म बिल्कुल सही है, तो नाक तद्भव शब्द है, नासिका तत्सम होगा, ऑप्शन डी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न ओष्ठ है, तो ओष्ठ निम्नलिखित में से किसका तत्सम है? अभी आप पढ़ रहे हो ओठ का, तो ओठ का तत्सम है ओष्ठ, ये भी नहीं, ये भी नहीं, आगे देखते हैं। ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब है। ओठ किस श्रेणी का शब्द है? तो ओठ एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होता है? ओष्ठ।
ऑप्शन ए सही जवाब है। तत्सम से तद्भव रूप में सही शब्द युग्म की पहचान कीजिए। तत्सम से तद्भव। पहला ऑप्शन यहाँ पर दिया है कश्ची, तो कश्ची का यहाँ पर कुछ बताया जा रहा है, तो कुछ यानी किंचित का होता है। किंचित तत्सम शब्द है, इसका तद्भव कुछ होगा, इसलिए गलत है। लाछ का यहाँ पर लाख बताया जा रहा है, लाछ नहीं लक्ष्य होता है, तो लाख तद्भव लक्ष्य होगा इसका तत्सम, इसलिए यह भी गलत है। सांप का यहाँ पर सर्प है, तो सर्प क्या है? तत्सम शब्द है और सांप हो जाएगा तद्भव, तो यह युग्म बिल्कुल सही है। ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब बन जाएगा। अगला दिया है क्षेत्रित लिखा है और खेती, तो क्षेत्री और खेती होती है। अगर क्षेत्र लिखा है तो खेत होगा तद्भव, और क्षेत्री है तो खेती होगा। क्या होगा? खेती। इसलिए ऑप्शन यहाँ पर भी डी भी गलत है। तो एग्जैक्ट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही युग्म है, तत्सम सर्प है और सांप तद्भव है। अगला प्रश्न है धरती, तो धरती शब्द का तत्सम रूप आपको बताना है। धरती का तत्सम हो जाएगा धरित्री। ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब है। धरती का तत्सम धरित्री होता है। धरणी का तत्सम हो जाएगा धरणी क्या है, यानी धरती का तत्सम धरित्री है। धरणी और धरा ये पृथ्वी के पर्यायवाची होंगे इला, ठीक है। जबकि जो धात्री शब्द है या किसका तत्सम है, तो दाई का तत्सम है धात्री। अगला है डंडा, तो डंडा शब्द का तत्सम शब्द क्या होगा? दंड। ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब है। पत्थर शब्द का तत्सम रूप आपको बताना है, तो पत्थर का शब्द का तत्सम हो जाएगा प्रस्तर, ऑप्शन बी। पत्थर शब्द का तत्सम प्रस्तर होता है। पाहन तद्भव शब्द है, पाहन का तत्सम पाषाण होता है। पहाड़ पर्वत का पर्यायवाची होता है। महुआ शब्द का तत्सम रूप आपको बताना है। महुआ का तत्सम मधुक होता है, ऑप्शन बी। महुआ का तत्सम शब्द मधुक है। मधुप तथा मधुकर भंवरा को कहते हैं। भंवरा का तत्सम रूप भ्रमर होता है। सियार का तत्सम शब्द क्या होगा? तो सियार का तत्सम शब्द हो जाएगा श्रृंगाल। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब है। सियार का तत्सम श्रृंगाल होगा, जबकि जो श्रृंगार है या श्रृंगार का तत्सम होता है श्रृंगार। साला शब्द है तद्भव है, इसका तत्सम श्यालक होता है। लंगोट का, तो लंगोट का तत्सम शब्द क्या होगा? लंगोट का तत्सम शब्द बन जाएगा लिंगपट। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है भतीजा। भतीजा का तत्सम शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? भतीजा एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम भ्रातृज्य होगा। ऑप्शन बी सही जवाब है। भंवरा का होता है भ्रमर।
भ्राता शब्द तत्सम है किसका? भाई का। तो भ्रातृज्य होता है भतीजा का, और भतीजी अगर होती तो भ्रातृज्या हो जाएगा। ये भतीजी का है, भतीजी का तत्सम है भ्रातृज्या, और भतीजा का क्या होगा? भ्रातृज्या, भतीजा, ठीक है, क्या होगा? भतीजा। इनमें से सौत शब्द का तत्सम रूप कौन सा है? तो सौत का तत्सम रूप हो जाएगा ऑप्शन सी सपत्नी। सौत का तत्सम सपत्नी होगा। सौतन सौत का पर्यायवाची है। सौतर्न शब्द त्रुटिपूर्ण है अपने आप में। सहपत्नी का अर्थ पत्नी के साथ होता है। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द तत्सम है? तत्सम शब्द। सही जवाब यहां पर बन जाएगा ऑप्शन बी। किसका है सपत्नी तत्सम? सौत शब्द का। तो सौत हुआ तद्भव, सपत्नी हुआ तत्सम। इनमें से ज्येष्ठ शब्द का तद्भव रूप कौन सा है? ज्येष्ठ का तद्भव रूप होगा जेठ, ऑप्शन डी। तो जेठ हुआ तद्भव, ज्येष्ठ हुआ तत्सम। तो जेठ का तत्सम ज्येष्ठ होगा, और जाड़ा है तो जाड़ा का तत्सम जाड्य होगा। बड़ा का तत्सम वरिष्ठ होगा और वरिष्ठ का तद्भव बड़ा होगा। युक्ति का तद्भव जुगति होगा और जुगति का तत्सम युक्ति होगा। अगला है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा तद्भव शब्द है? तद्भव शब्द की पहचान करनी है। बहरा शब्द यहाँ पर तद्भव है, किसका है? तो बधिर, बधिर होता है इसका तत्सम। तो बहरा तद्भव, बधिर तत्सम होगा। वत्स, वत्स दिया है तो यह बच्चा का, तो बच्चा बछड़ा। अगला है ताप, तो ताप भी एक तत्सम है, किसका? ताप का। तो ताप हो गया आपका तद्भव। गंभीर लिखा है तो गंभीर शब्द अपने आप में तत्सम है, किसका? गहरा का। तो गहरा हुआ तद्भव और गंभीर का हुआ तद्भव गहरा, और गहरा का तत्सम गंभीर। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित दिए गए शब्दों में से कौन सा तत्सम शब्द है? तत्सम शब्द कौन सा है? सही जवाब बनेगा ऑप्शन डी यजमान। किसका है? जजमान का। तो जजमान होता है तद्भव शब्द, यजमान होता है तत्सम। यजमान तत्सम शब्द है, किसका? जजमान का। जजमान का हो गया तत्सम यजमान। अथवा जिजमान, तो जिजमान का पूछा जाए या जजमान का तत्सम यजमान होगा। सपना का तत्सम स्वप्न होता है, सयाना का तत्सम संज्ञान होता है। इसी प्रकार तद्भव शब्द ओस है तो ओस का तत्सम अवश्याय होता है। निम्नलिखित में से धूम्र का तद्भव शब्द पहचानना है। धूम्र किसका तद्भव है? धूम्र शब्द तद्भव है धुआं का। धुआं तद्भव तत्सम धूम्र।
जुआ दिया है तो धुआं का होगा धूम्र और जुआ का होगा जुम्र नहीं, दूत होगा, ठीक है, नहीं तो जुम्र कहीं ऑप्शन में लिखा हो जुम्र। अगला है भंवरा, तो भंवरा एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है भ्रमर। मक्खी, मक्खी एक तद्भव शब्द है, तत्सम होता है मच्छिका। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द नहीं है? तो तत्सम शब्द नहीं है, तद्भव शब्द यहां पर होगा अमीय। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। इसका तत्सम रूप बनेगा अमृत, तो अमृत होता है तत्सम, अमीय होगा तद्भव। अगला है मनुष्य, तो यहां पर पूछा था तत्सम नहीं, तो ऑप्शन ए सही जवाब होगा। मनुष्य एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव मानव होता है। इसके बाद है आपका गमन, तो गमन शब्द क्या है? तत्सम है। गौना जो होगा इसका तद्भव होगा। स्तंभ दिया है तो ये भी तत्सम शब्द है और इसका तद्भव होता है खंभा। कोष्ठ शब्द का तद्भव शब्द क्या होगा? कोष्ठ। ऑप्शन यहां पर डी सही जवाब होगा कोख। तो कोख एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होगा कोष्ठ। तो कोष्ठ का हो यानी कोख का हो गया कोष्ठ तत्सम। केवट लिखा है तो केवट क्या है? अपने आप में तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है कैवर्त। कुछ लिखा है तो कुछ का क्या होगा? किंचित, किंचित होगा तत्सम। काठ एक तद्भव है, इसका तत्सम बनाओगे काष्ठ। निम्नलिखित में से पीठ का तत्सम शब्द कौन सा है? पीठ का तत्सम शब्द पृष्ठ बनेगा, ऑप्शन सी। प्रतिवेश एक तत्सम है, लेकिन किसका? पड़ोस का। अरे पड़ोस, ठीक है, पड़ोस का होगा तत्सम प्रतिवेश। प्रसवेद लिखा है तो यह पसीना का है तत्सम, प्रसवेद का तद्भव पसीना। पुष्कर, तो सिंपल सी बात भाई, पोखर, पोखर शब्द का तत्सम पुष्कर होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा नहीं है? पहला दिया हुआ है कार्य, तो कार्य एक तत्सम शब्द है काज का। युक्त लिखा है तो युक्त युक्ति का होगा, तो युक्त भी क्या है? तत्सम है। जुगति होगा तत्सम, यानी जुगति जो है तद्भव होगा, तत्सम युक्ति होगा। चोटी शब्द लिखा है तो चोटी अपने आप में क्या है? तत्सम है नहीं, तद्भव शब्द है, तो इसका तत्सम क्या होगा? चूड़ा इसका तत्सम है, तो चूड़ा तत्सम है और चोटी तद्भव है। और काज का तत्सम कार्य होगा, जुगत का युक्ति होगा, श्रृंगार भी तो है तत्सम, अगर श्रृंगार यहाँ पर ला लिखा होता तब तो सियार का होता, लेकिन ला नहीं सिंगार है तो सिंगार ये सिंगार का होगा, तो श्रृंगार सिंगार का होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर सही जवाब क्या है? तत्सम शब्द कौन सा नहीं है? ऑप्शन सी चोटी एक तद्भव है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द की पहचान करनी है। उपाहना तो तत्सम दिख गया आपको, उपाना तत्सम है किसका? पनही शब्द का, तो पनही शब्द क्या है? तद्भव है, यहाँ पर उपाना तत्सम होगा। बिसरना लिखा है तो बिसरना अपने आप में क्या है? कि तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होगा? विस्मृति, विस्मृति, ठीक है। तो तद्भव शब्द कौन सा है? तो तद्भव यहाँ बिसरना है, विस्मृति तत्सम हो जाएगा, उपाना तत्सम होगा, पनही इसका तद्भव है। तो एग्जैक्ट आंसर यहाँ करेक्ट होगा ए। बाकी यहाँ पर गुंजा दिया है तो गुंजा आपका है तत्सम है, किसका? घुंघची का, और घूंघट का गुंठन है, ठीक है। अगला है निम्नलिखित दिए गए शब्दों में से, निम्नलिखित दिए गए शब्दों में से तत्सम शब्द की पहचान करनी है। तो यहाँ पर तत्सम शब्द क्या होगा? सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन डी षष्ठ। किसका है ये? तो छठा है क्या आप? छठा शब्द हो जाएगा यहाँ पर तद्भव और तत्सम हो जाएगा षष्ठ। बाकी यहाँ पर षष्ठ तत्सम होगा, छठा तद्भव होगा। और कुंजी का तत्सम कुंजिका है, नैना का तत्सम नखरण होगा, नैहर का तत्सम ज्ञातगृह होगा। स्कंध शब्द का तद्भव यानी स्कंध का तद्भव शब्द आपको बताना है कौन सा होगा। तो स्कंध किसका है? सही जवाब यहाँ पर बन जाएगा ऑप्शन सी कंधा एक तद्भव है, तत्सम होगा है स्कंध। स्कंध का तद्भव शब्द कंधा होगा, जबकि स्तंभ का तद्भव रूप खंभा है। अभ्यंतर का तद्भव रूप भीतर, चौपाया का तत्सम रूप चतुष्पद होता है। निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा होगा? पत्थर एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम प्रस्तर होता है। सांचा यहाँ पर तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है सच्चक। रीस एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है ईर्ष्या। जबकि पाषाण यहाँ पर तद्भव नहीं तत्सम है, तो तत्सम शब्द पूछा है तो ऑप्शन डी सही जवाब होगा। किसका तत्सम है ये? किसका तत्सम शब्द है? पाहन। तो पाहन एक तद्भव, इसका तत्सम पाषाण होगा। बाकी सांचा का सच्चक होगा, पत्थर का प्रस्तर होगा, रीस का ईर्ष्या होगा। लेकिन यहाँ पर पाहन का पाषाण दिया हुआ, तो यह पाषाण क्या है? तत्सम। ऑप्शन डी सही जवाब। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से बुभुक्षा, तो बुभुक्षा का तद्भव शब्द कौन सा है? सही जवाब बन जाएगा तो भूख एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम क्या होता है? बुभुक्षा। तो ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब होगा। अंगोछा एक तद्भव शब्द है, अंगोछा का होता है अंग प्रोक्षा। बिछोह दिया है, बिछोह आपका विक्षोभ होगा तत्सम, छिलका है, छिलका का शकल होगा। तो बुभुक्षा का तत्सम शब्द भूख होगा और भूख का तत्सम हो जाएगा बुभुक्षा। तो भूख तद्भव है, इसका तत्सम बुभुक्षा है। इसी प्रकार अंगोच्छा का अंग प्रोक्षा होगा, विक्षोभ का विक्षोभ होगा, छिलका का सकल तत्सम हो जाएगा। तो इस तरह आपने देखा। आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला प्रश्न 185, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा है? तत्सम शब्द। ऑप्शन यहाँ पर ए सही जवाब होगा मृत्तिका। मृत्तिका तत्सम शब्द है किसका? तो मिट्टी का। मिट्टी तद्भव शब्द है और इसका तत्सम मृत्तिका होगा। वाघ एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होगा वल्गा। रैन, तो रैन भी एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनेगा रजनी। अगला है आपका छाजन, तो छाजन क्या है आपका? तद्भव शब्द है और इसका तत्सम यदि बनाओगे तो छादन होगा। तो तत्सम शब्द कौन सा रहा? मृत्तिका। बाकी सब तद्भव रहे हैं, इनकी तत्सम आपने देखा। निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द कौन सा है? तद्भव। सही जवाब बनेगा ऑप्शन डी कड़वा। तो कड़वा एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होगा? इसका तत्सम होगा कटु। जबकि कटा है यहाँ पर क्या है आपका? तो कटाह तद्भव शब्द हो, तद्भव किसका है? कड़ाह। तो कड़ाह का जो है तद्भव, तो कड़ाह का तत्सम होगा कटाह, कड़वा का तत्सम कटु होगा। अवर दिया हुआ है तो अवर, अवर एक तद्भव है, इसका तत्सम क्या बनेगा? और। रिक्त, तो रिक्त एक क्या है आपका? तत्सम शब्द है, तो रिक्त तत्सम है, तद्भव क्या बनेगा? रीता। तो रीता तद्भव हो गया और तद्भव है अवर तत्सम हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह यहाँ पर सही जवाब क्या रहा है? Option D. अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कड़वा का तत्सम शब्द कौन सा होगा? कड़वा का तत्सम शब्द अभी पढ़ के आ रहे हो, कटु होगा, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से गेहूं का तत्सम शब्द क्या बनेगा? तो गेहूं का तत्सम शब्द होता है गोधूम, ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब होगा। इसके बाद लिखा हुआ है गृद्ध, तो गृद्ध एक क्या है? तो गृध्र लिखा है यहाँ पर, गृध्र।
तो गृध्र यह तत्सम शब्द है। किसका तत्सम है ये? गीध का। तो गीध का तत्सम शब्द है गीध्र। तो गृध्र हो गया तत्सम गीध का, तो गीध तद्भव होगा। गो दिया है तो गो भी एक क्या है आपका? तत्सम शब्द है, और गाय यहाँ पर तद्भव होगी। ग्रंथ दिया है तो ग्रंथ भी तत्सम शब्द है, इसका तद्भव क्या होगा? गांठ। अगला शब्द गेहूं का तत्सम शब्द क्या बनेगा? तो गेहूं का तत्सम होता है गोधूम। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द है? ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब होगा, निम्ब। निम्ब एक तत्सम शब्द है, किसका? नीम का। तो नीम यहाँ पर तद्भव है, तत्सम निम्ब होगा। बाकी नेह लिखा है तो नेह अपने आप में एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है स्नेह। तपसी, तो तपसी भी क्या है? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होगा तपस्वी। दाख दिया है तो दाख भी तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनता है द्राक्षा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द कौन सा है? तद्भव शब्द, तद्भव शब्द यहाँ पर है दही। ऑप्शन आपका डी सही जवाब है। इसका तत्सम बनता है दधि। कंगन, कंकड़ दिया है तो कंकड़ किसका तत्सम? तो कंगन। कंगन तद्भव है, तत्सम कंकड़ होगा। कृष्ण दिया है तो कृष्ण कान्हा का तत्सम शब्द है कृष्ण। शिक्षा है और शिक्षा किसका होगा? सीख। सीख एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम शिक्षा होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा है? तत्सम शब्द, तो तत्सम शब्द यहाँ पर होगा ऑप्शन ए क्षेत्र। क्षेत्र किसका तत्सम है? खेत का। खेती अगर होता तो क्षेत्री होता, क्षेत्र है तो खेत तद्भव होगा। भादो दिया है तो भादो यहाँ पर जो है तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होगा भाद्रपद। कटहरा, कटहरा क्या है? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनाओगे तो काष्ठ गृह होगा। हुलास भी एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनेगा उल्लास। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द की पहचान करनी है। तो तद्भव शब्द कुछ नहीं समझ में आ रहा, चंद्रबिंदी आपको दिख गई आंसू, तो आंसू हो जाएगा यहाँ पर तद्भव शब्द। इसका तत्सम क्या होता है? इसका तत्सम होता है अश्रु।
अक्षर दिया है तो अक्षर जो है ये आखर शब्द का तत्सम शब्द है, आखर तो आखर तद्भव, अक्षर तत्सम। गोस्वामी, गोस्वामी जो है ये गोसाई का है, गोसाई तो गोसाई तद्भव शब्द है, गोस्वामी तत्सम होगा। यमुना है तो यह जमुना का तत्सम शब्द है, जमुना तद्भव है, यमुना तत्सम है। तद्भव शब्द पूछा तो ऑप्शन सी सही जवाब। निम्नलिखित तद्भव शब्दों में से तद्भव शब्द की पहचान करनी है। तद्भव पहला दिया हुआ यहाँ पर बधिर, तो बधिर शब्द क्या है? बधिर शब्द तत्सम है, इसका तद्भव क्या होगा? बहरा, तो बहरा हो गया तद्भव, बधिर हो गया तत्सम। प्रगट लिखा है तो प्रगट है ना, तो प्रगट शब्द यहाँ पर क्या है? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनाओगे तो प्रकट होगा। तो तद्भव पूछा है तो बी ही यहाँ तद्भव शब्द प्रगट है, तो प्रगट शब्द होगा, तत्सम प्रकट हो जाएगा। बहरा का बधिर होगा। अमृत दिया है तो अमृत शब्द यहाँ पर क्या है? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होगा? तो यहाँ पर इसका तद्भव होगा अमीय, ठीक है, तो अमीय हो गया तद्भव, अमृत हो गया तत्सम शब्द। जीर्ण दिया है तो जीर्ण क्या है? जीर्ण एक तत्सम शब्द है, किसका? जीना, तो जीना हो जाएगा तद्भव, जीर्ण हो जाएगा तत्सम। तो पूछा तो तद्भव शब्द, तो ऑप्शन बी यहाँ प्रगट जो है तद्भव है, इसका प्रकट तत्सम होता है। बाकी सभी शब्द क्या है? तत्सम है। बहरा का बधिर होगा, अमी का मित्र होगा, जीर्ण का जीर्ण। आगे बढ़ते हैं दोस्त। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा है? तत्सम शब्द पहला ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है ओझा, तो ओझा शब्द तद्भव शब्द है, इसका तत्सम जो होता है वह उपाध्याय होता है। क्या होता है? उपाध्याय। औंधा शब्द भी अपने आप में एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम शब्द होता है अवमूर्ध। ईंधन है तो ईंधन शब्द क्या है? ईंधन शब्द अपने आप में एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम तो ईंधन लिखा है और यहाँ पर ईंधन होगा, यहाँ पर बिंदी लग जाएगी हमको, तो ईंधन हो जाएगा इसका तत्सम। तो ईंधन, ईंधन का ईंधन तत्सम, ओझा का उपाध्याय तत्सम, औंधा का अवमूर्ध तत्सम। जबकि कृष्ण शब्द अपने आप में एक तत्सम शब्द है, किसका? यह किसका होगा? कान्हा का। तो कान्हा का है तत्सम कृष्ण, तो ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब होगा। निम्नलिखित दिए गए शब्दों में से तद्भव शब्द की पहचान करनी है, कौन सा शब्द यहाँ पर तद्भव शब्द है? मौत लिखा है, ऑप्शन ए यहाँ पर आपका क्या है? मौत है।
मौत शब्द क्या है? एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम जो बनता है वह मृत्यु होता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब बनेगा। बाकी पाषाण लिखा है तो पाषाण अपने आप में एक तत्सम शब्द है, किसका? पाहन का। क्षेत्र लिखा है तो ये किसका होगा? खेत का। खेत का तत्सम। पुष्कर है तो पुष्कर भी तो है तत्सम शब्द, पोखर का। किसका? पोखर का। तो तद्भव पूछा तो ऑप्शन ए सही जवाब। तद्भव से तत्सम बने सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए। पहला दिया हुआ है सुई, तो सुई एक तद्भव है, इसका तत्सम जो होता है वह सूच या सूचिका होता है, सूच या सूचिका, ठीक है। अगला दिया है तद्भव शब्द ग्वाल, इसका तत्सम ग्वाल बताया जा रहा है, तो इसका जो ग्वाल बताया भी गलत, क्योंकि ग्वाल तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है गोपाल। क्या होगा? गोपाल तत्सम। गंवार है तो गंवार का तत्सम क्या होता है? ग्रामीण, जो कि बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर यह जोड़ा बिल्कुल सही है शब्द युग्म, ऑप्शन सी सही जवाब होगा। आंख का यहाँ पर अक्षी बताया जा रहा है, तो अक्षी हो लेकिन यहाँ पर अक्षी होता है ना कि अक्षी, छोटी ई की मात्रा होगी। कौन सी मात्रा? छोटी ई की मात्रा होगी। तो ये होगा तत्सम ना कि अक्षी, तो ऑप्शन सी सही जवाब। अचरज, अचरज का तत्सम रूप निम्नलिखित में से कौन सा है? तो अचरज एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होगा? इसका तत्सम होता है आश्चर्य। ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब होगा। बाकी ईहा है, स्पृहा है और लिप्सा, ये सभी क्या है? ये इच्छा के पर्यायवाची। आगे बढ़ते हैं दोस्त। निम्नलिखित शब्दों में से चौथा का तत्सम रूप क्या होगा? तो चौथा शब्द यहाँ पर एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम क्या बनेगा? सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन डी चतुर्थ। तो चौथा होता है क्या? तद्भव शब्द, इसका तत्सम क्या होगा? चतुर्थ। चतुष्पद है, तो चतुष्पद क्या है? एक तत्सम शब्द है और इसका चौपाया जो है वो तद्भव बनेगा, चौपाया, ठीक है। चतुष्क लिखा हुआ है, तो चतुष्क जो है किसका है? ये चौक का। चतुष्खाट लिखा है, क्या है? चतुष्खाट, तो चौखट का होगा, चौखट। तो चौखट का तत्सम है, चौक का तत्सम चतुष्क है, चौपाया का तत्सम चतुष्पद है और चतुर्थ जो कि चौथा का तत्सम होगा। तो तत्सम रूप पूछा था चौथा का, तो ऑप्शन डी सही जवाब है। निम्नलिखित में से आंख का तत्सम रूप आपको बताना है और आंख का तत्सम रूप होता है अच्छी, ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब होगा।
ईदृश लिखा है तो ये भी किसी का तत्सम है, किसका है? ऐसा, ऐसा का ये तत्सम है ईदृश। दंतिष्टिका लिखा है, क्या लिखा है? दन, तो दंष्ट्रिका, तो दंष्ट्रिका का क्या होगा? ये किसका है तत्सम? दाढ़ी का, ठीक है, तो दाढ़ी का तत्सम क्या होगा? दंष्ट्रिका। इसके बाद लिखा है दर्श, दर्श किसका तत्सम है? दरस का। ये हो ही गया आंख का तत्सम। अगला प्रश्न नंबर है 201। निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द कौन सा है? तद्भव शब्द, तद्भव शब्द यहाँ पर ऑप्शन ए होगा बच्चा। इसका तत्सम बनता है वत्स। क्या बनेगा? वत्स। तो बच्चा यहाँ पर तद्भव था, बाकी यहाँ पर जो देखे रखे हैं शब्द एक तत्सम शब्द है और इसका तद्भव बनता है शब्द। काश दिया हुआ तो काश भी तत्सम है, इसका तद्भव बनाओगे तो खांसी होता है, ठीक है, तो खांसी तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनता है काश। रोम, रोम भी तत्सम है, इसका तद्भव होता है रोमा। नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द को पहचानिए। तो निम्न में से तत्सम शब्द कौन सा होगा? ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब बन जाएगा, भक्त एक तत्सम शब्द। तो भक्त एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव बनता है भगत। कई, कई शब्द यहाँ पर जो दिया है कई, तो कई आपका क्या है? तद्भव है, इसका तत्सम होता है कति। जब का तत्सम होगा यदा, और मोर एक तद्भव है, इसका तत्सम मयूर होगा। भक्त का तद्भव शब्द क्या है? तो भक्त का ऊपर अभी देख रहे हो, भक्त का क्या हो जाएगा? तद्भव भगत। ऑप्शन यहाँ पर ही सही जवाब है। जबकि भाप तद्भव शब्द है, इसका तत्सम वाष्प होता है। तद्भव से तत्सम बनी सही युग्म को चिन्हित करना है। तद्भव से तत्सम, तो पहला दिया हुआ है गांव। गांव एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है ग्राम, ना कि ग्रामीण, तो पहला यहाँ पर गलत। आम का आम्र होगा, तो आम एक तद्भव शब्द है, आम्र तत्सम है, यह बात बिल्कुल सही है। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब बन जाएगा। जड़, तो जड़ तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है जटा, तो इसलिए ये भी गलत है। जो, तो जो एक तद्भव शब्द है, यहाँ पर यह ना होकर के विसर्ग लगेगा, यह होगा, ठीक है, यह तत्सम हो जाएगा, इसलिए सी बी डी गलत रहा है, तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि गांठ, गांठ का तत्सम रूप कौन सा होगा? गांठ का तत्सम रूप हो जाएगा ग्रंथि। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब बनेगा। तो गांठ का तत्सम रूप ग्रंथि है, जबकि गट्ठी शब्द जो दिया है गांठ का पर्यायवाची है। गट्ठर शब्द ढेर को बांधने के संदर्भ में प्रयुक्त होता है, और अंगुष्ठ शब्द जो है यह अंगूठा का जो है तत्सम रूप है। निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा होगा? तत्सम शब्द संस्कृत जैसा, यहाँ पर डी आपका सही जवाब बनेगा, पुत्र वधु, क्योंकि जो पतोहू है उसका तत्सम होता है क्या? पुत्र वधु, पतोहू।
बाकी देवर दिया है तो यह तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनता है दिवर, दिवर। और जेठ दिया है तो जेठ अपने आप में एक तद्भव है, तत्सम इसको बनाओगे तो संस्कृत जैसा कुछ लिखो, ज्येष्ठ। भतीजा भी तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनाओगे तो भ्रातृज्य होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द चिन्हित करना है, तद्भव शब्द कौन सा होगा? तो चंद्रबिंदी आपको दिख गई यहीं पर, तो यही आप बन लो इसको। गोसाई अपने आप में एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होता है? गोस्वामी, तो गोस्वामी एक तत्सम बन जाएगा। जाड्य दिया है तो ये भी तत्सम है, इसका जाड़ा का तत्सम है। संताना भी नहीं, संतापन भी किसका शब्द है? तो संतापन तत्सम है, इसका तद्भव क्या होता है? तो सताना, सताना तद्भव है, इसका तत्सम संतापन होता है। विक्षोभ भी अपने आप में एक तत्सम शब्द है, तो विक्षोभ तत्सम और इसका तद्भव जो बनेगा वह होता है विक्षोभ, विक्षोभ का तत्सम विक्षोभ, सताना का तत्सम संतापन, जाड़ा का तत्सम जाड्य, गोस्वामी, गोस्वामी का तत्सम गोस्वामी। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न दिया है कंगन, तो कंगन का तत्सम रूप कौन सा बनेगा? तो कंगन एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम क्या होगा? कंकड़। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब है। कंगन तद्भव रूप, इसका तत्सम कंकड़ होगा। इसी प्रकार कंकती है, तो कंकती का तद्भव होगा कंघी, तो कंघी का तत्सम कंकती है। कटहल दिया है तो कटहल का यहाँ पर कंटकी फल दिया है, तो कंटकी फल जो है ये तत्सम किसका रूप है? तो तत्सम रूप है कटहल का। कटहल तद्भव है, तत्सम हो जाएगा कंटी फल, तो कंटकी फल कटहल का। बाकी ऑप्शन में कंसार, कंसार दिया है तो जो कि श्री कृष्ण का पर्यायवाची होता है। तद्भव से तत्सम बने सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए। पहला शब्द यहाँ पर दिया हुआ है धुआं, तो धुआं का यहाँ पर लिखा हुआ है ध्रूम, ठीक है, यहाँ पर रा लगा रखा है, तो धुआं का धूम्र होता है, यहाँ पर माँ पर लगाना चाहिए था, धूम्र ना कि धा पर, तो ये हो गया आपका गलत, क्योंकि शुद्ध इसका रूप जो होता है तत्सम वो बनेगा, मैं भी गलत लिख रहा हूँ, धूम्र, ठीक है। चबाना तद्भव रूप है, इसका तत्सम बनेगा चर्वण, तो ये जो रा लगा रखा है यहाँ पर वहाँ पर होना चाहिए था, यह होता है शुद्ध, ठीक है, तो चर्वण होता तब यह सही होता, तो ये भी, ये भी दूसरा ही गलत है। बभूत, ठीक है, तो भभूत लिखा हुआ है और भभूत का यहाँ पर तत्सम बताया जा रहा है विभूति, जो कि बिल्कुल सही है। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब बन जाएगा। नेह का यहाँ पर स्नेह बताया जा रहा है, स्नेह नहीं स्नेह होता है, तो यहाँ पर जो है पूरा ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द की पहचान करनी है। तो तद्भव शब्द सिंपल सी बात आपको दिख गया, दैट इज आग। आग एक तद्भव शब्द है, ऑप्शन ए सही जवाब होगा। इसका तत्सम बनता है अग्नि। तो और एक तत्सम रूप है और का, तो और एक तद्भव शब्द होगा। वंश तत्सम रूप है, इसका तत्सम, इसका तद्भव जो होता है वो होता है वंश, ठीक है। मंथज लिखा है, तो मंथज किसका है? मंथज किसका तत्सम है? मक्खन का। मक्खन का तत्सम रूप है मंथज। तो ऑप्शन ए सही जवाब, आग एक तद्भव रूप। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में तत्सम शब्द का पहचान करना आपको। तो तत्सम शब्द यहाँ पर कौन सा होगा? पहला दिया हुआ यहाँ पर पोथी, तो पोथी तद्भव है, इसका तत्सम होता है पुस्तक। तो पुस्तक क्या है? तत्सम रूप है पोथी का। अंगीठी दिया है, चंद बिंदी लगी, सिंपल सी बात, ये तद्भव होगा और इसका तत्सम जो बनेगा वो अग्निष्टिका होता है, अग्निष्टिका। तो अंगीठी का होगा अग्निष्टिका। अगहन लिखा है, अगहन का तत्सम बन जाएगा अग्रहायन, अग्रहायन। मयूर एक तत्सम शब्द है, तो ऑप्शन यहाँ डी आपका सही जवाब बनेगा। इसका तद्भव क्या होता है? मोर। तो मोर तद्भव, मयूर तत्सम, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब, तत्सम रूप है मयूर। निम्नलिखित में तद्भव तत्सम का कौन सा शब्द युग्म सही है? तो यहाँ पर सही जवाब बनेगा पोथी का पुस्तक, यह बिल्कुल सही युग्म है। पोथी शब्द तद्भव रूप है और तत्सम हो जाएगा पुस्तक। चिड़िया का चटक होता है ना कि चटर्क, तो इसलिए गलत है। आइए व्याख्या देख लेते हैं। तद्भव तत्सम का सही शब्द युग्म पोथी पुस्तक है, जबकि अन्य विकल्पों में दिए गए शब्द युग्म का सही रूप इस प्रकार है। चिड़िया का चटक होगा, मौसी का मातृश्वसा होगा तथा तुम का तुष्मे होगा। निम्नलिखित में से तद्भव तत्सम का कौन सा शब्द युग्म सही है? तद्भव तत्सम, और यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा चौथा का चतुर्थ होगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। चौथा का तत्सम चतुर्थ होगा, जबकि इकतीस का एक त्रिंशत होता है, अड़सठ का अष्टाजष्टि होगा, इतना का तत्सम यत होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तो यहाँ पर तद्भव शब्द कौन सा होगा? तद्भव शब्द यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही जवाब बनेगा। इसका तत्सम होता है केश, यहाँ पर बड़ा सा हो जाएगा। बाकी आशीष यहाँ पर तत्सम शब्द है, इसका आशीष होता है, तो आशीष यहाँ पर तद्भव शब्द होगा। कार्य दिया है, तत्सम शब्द है, इसका तद्भव बनता है काज।
ताप दिया है, ताप भी एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव जो बनेगा वह होगा ताप। तो ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब बनेगा। निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द की पहचान करनी है। तो यहाँ पर तत्सम शब्द आपको दिख गया होगा अग्नि, क्योंकि आग एक तद्भव शब्द होता है, इसका तत्सम अग्नि होता है। ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब। आग तद्भव बनेगा, अग्नि होगा तत्सम। जत्था, तपसी और थोड़ा, तो जत्था का तत्सम बनेगा यूथ, तपसी का तपस्वी और थोड़ा का तत्सम हो जाएगा स्तोक। आकाश का तद्भव रूप क्या बनेगा? तो आकाश का तद्भव रूप कौन सा होगा? आसमान। ऑप्शन यहाँ पर ए सही जवाब। तो आसमान तद्भव और आकाश तत्सम शब्द है। बाकी अंबर नभी आप जानते हो आपके पर्यायवाची हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्द युग्मों में से तद्भव तत्सम के सर्वोत्तम शब्द युग्म का चयन कीजिए। पहला दिया है आज और अर्ची, तो आज का तत्सम यहाँ पर अर्ची बताया गया है जो कि गलत होगा, तो पहला हो गया गलत, क्योंकि आज का तत्सम अद्ध होता है। ठीक है, तो कुल मिला के यहाँ पर ऐसा होना चाहिए था, आज का अद्ध होगा, आँच तद्भव है, इसका तत्सम अर्ची होता है, लेकिन यहाँ पर गलत मिलाए गए हैं, सब दिए हैं। घर का गृह है बिल्कुल सही है, ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब बनेगा। साच का संचक ना होकर के सच्चक होता है, इसलिए यह भी गलत है। तद्भव तत्सम का सही युग्म घर का गृह होगा। अन्य विकल्पों में दिए गए यानी आज का आद्य होगा, आँच का अर्ची होगा, साचा का तत्सम सच्चक होगा। अगला है तद्भव तत्सम का सर्वोत्तम युग्म, वही आपको सही कौन सा मिलाना है यहाँ पर। पहला दिया है उगना, उगना के यहाँ पर बताया गया है उदात, तो उगना का उदात गलत दिया हुआ है। ठीक है, यहाँ पर जीभ का जिहवा बिल्कुल सही, ऑप्शन डी सही जवाब बनेगा। तो जीभ का जिहवा है, बाकी उगना का उद्गात होता है, लोहार का लौहुकार होता है, सरसों का सरसप होता है। आंसू का तत्सम रूप क्या होगा? आंसू, तो आंसू का तत्सम रूप बन जाएगा आंसू। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब बनेगा। आंसू का अश्रु होगा, अच्छी तथा तच्छू की तद्भव, तो आंख, तो आंख का तत्सम अच्छू है, चख का तत्सम चक्षु है, और अभ्र का अर्थ बादल होता है। निम्नलिखित में से तद्भव तत्सम का सही शब्द युग्म का चयन करना है यहाँ पर सही जवाब आपका बन जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पुराना का तत्सम पुराण होता है। बाकी गेहूं का गोधूम होता है ना कि गेहूं, इसलिए गलत है। पनही का उपाना होता है, इसलिए यह भी गलत है, उपाना। बिसरना, तो बिसरना का यहाँ पर भुलाव बताया गया है जो कि गलत है। बिसरना का तत्सम बन जाता है विस्मृति।
तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द की पहचान करनी है। तत्सम शब्द कौन सा होगा? सही जवाब बनेगा दुग्ध। किसका है? दूध का तत्सम है। एक एक तद्भव, इसका तत्सम आप बनाओगे तो इच्छु होगा तत्सम। दही, तो दही का होता है दधि, दही का दधि होगा तत्सम। खीर दिया है तो खीर का होता है तत्सम क्षीर। तो ऑप्शन ए यहाँ सही जवाब है आपका। अगला प्रश्न वही, आपको शुद्धतम शब्द युग्म यानी तद्भव तत्सम की पहचान करनी है। पहला प्रश्न, यहाँ पहला ऑप्शन दिया है अंधा का अंधक बताया जा रहा है, तो अंधा का तत्सम अंध होता है ना कि अंधक, इसलिए गलत हो गया। फूल का यहाँ पर पुष्प है जो कि बिल्कुल सही है तद्भव तत्सम, तो फूल तद्भव इसका तत्सम पुष्प है, बिल्कुल सही। ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब बनेगा। पसीना का यहाँ पर प्रस्वैत दिखाया गया है जो कि गलत है। पसीना का तत्सम जो है प्रस्वेद होता है, बिल्कुल सही, इसलिए गलत है। चबाना का यहाँ पर चवर्ण दे रखा है, तो यहाँ पर बा लिखा है, बा नहीं यहाँ पर वा होगा तो चवर्ण होगा, और यहाँ पर ऑप्शन बा दे रखा है चवर्ण, इसलिए आपका गलत है। तो एग्जैक्ट बिल्कुल सही बी होगा सही जवाब। निम्नलिखित तद्भव तत्सम का सर्वोत्तम शब्द युग्म बताना है। सही जवाब बन जाएगा आपका ऑप्शन ए, गणेश तद्भव है और इसका तत्सम गणेश होगा। ऑप्शन ए सही जवाब है। दूल्हा गया है तो दूल्हा का जो तत्सम होता है वो होता है दुर्लभ, दुर्लभ होगा, दुर्लभ, दुर्लभ हो जाएगा आपका। और यहाँ पर अनंत का बताया गया है अन्यत्र, तो अनंत का होता है ना कि अनंत। यहाँ पर जो अंक बिंदी लगी ये नहीं होता तब सही होता, इसलिए अभी गलत हो गया। इसके बाद अग्रणी का अग्रवर्ती बताया, तो अग्रवर्ती जो तत्सम है ये अग्रणी का ना होकर किसका होता है? अगाड़ी का। तो यहाँ पर अगाड़ी होता तब सही होता, अगाड़ी का तत्सम अग्रवर्ती, और अनंत का तत्सम होता है अन्यत्र, यहाँ पर अनंत होना चाहिए ना कि अनंत। तो सही जवाब ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्द में से कौन सा शब्द तद्भव है? तद्भव शब्द की आपको पहचान करनी है। सही जवाब आपका यहाँ पर बन जाएगा शक्कर, यहाँ पर तद्भव शब्द है और इसका तत्सम बनाओगे तो शर्करा होता है, शर्करा तत्सम होगा। सपत्नी लिखा है तो यहाँ सपत्नी तत्सम है, इसका तद्भव जो है वो सौत होता है। रिक्त भी तत्सम है, इसका तद्भव रीता होता है, तो रीता का तत्सम है रिक्त। इसके बाद यहाँ पर दिया है वलगा, तो यह वाघ का है, वाघ का तत्सम है वलगा। तो तद्भव यहाँ पर पूछा था तद्भव शब्द, तो शक्कर यहाँ पर तद्भव था, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द तत्सम रूप है? तो तत्सम यहाँ पर जो शब्द दिया है वो है क्षेत्र। ऑप्शन यहाँ पर आपका ए सही जवाब बन जाएगा, क्योंकि खेत, खेत एक तद्भव है, तद्भव शब्द होगा खेत, इसका तत्सम बन जाएगा क्षेत्र। सियार दिया है तो सियार अपने आप में क्या है? तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है श्रृंगार।
कचहरी, तो कचहरी क्या है आपका? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनता है कृत्य गृह। अगला प्रश्न है यहाँ पर परस, तो परस शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? तो परस एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम बनता है इस परस। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब बन जाएगा। और यहाँ पर लिखा है परसों, तो परसों एक तद्भव है, इसका तत्सम बनता है परस्व। इसके बाद लिखा है सांप, तो सांप भी एक तद्भव है, इसका तत्सम बनता है सर्प। पाषाण यहाँ पर दिया है, तो पाषाण ये तत्सम शब्द है और इसका तद्भव होता है पाहन, तो पाहन का होता है पाषाण तत्सम। सांप का तत्सम सर्प, परसों का तत्सम परस्व और पाहन का तत्सम पाषाण और परस का तत्सम स्पर्श। अगला प्रश्न है चाक, तो चाक शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? तो चाक एक तद्भव है, इसका तत्सम बनता है चक्र, ऑप्शन सी। तो चाक का तत्सम चक्र होता है, चकवा का तत्सम चक्रवाक होता है। तांबा शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? तांबा, तो तांबा का क्या बनेगा? सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन बी ताम्र। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से तद्भव तत्सम का कौन सा शब्द युग्म सही है? ऑप्शन यहाँ पर आपका बी बिल्कुल सही जवाब है। नेह का स्नेह होता है तत्सम। तो प्रस्तुत विकल्प में नेह स्नेह बिल्कुल सही शब्द युग्म है तद्भव तत्सम। अन्य विकल्पों में यानी आखर का अक्षर होता है, भूख का बुभुक्षा होगा, तोंद का तत्सम तुंद होता है। तद्भव तत्सम का कौन सा शब्द युग्म सही है? सही जवाब बन जाएगा गाय का तत्सम गो होता है। ऑप्शन यहाँ ए बिल्कुल सही जवाब है। तो गाय का तत्सम गो होगा, क्यों का तत्सम किम पुनः होगा, कौन का तत्सम का पुनः होगा और झूठा का तत्सम जुष्ट होगा। अगला है निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द की पहचान करनी है। तद्भव शब्द यहाँ पर, तो तद्भव शब्द यहाँ पर ऑप्शन बी होगा दर्शन। दर्शन एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम दर्शन होता है। आशीष का तद्भव रूप आशीष होगा, आश्रय का आसरा है तद्भव, और उद्घाटन भी तद्भव तत्सम रूप है, इसका तद्भव होता है उघाड़ना। तो उघाड़ना का तत्सम उद्घाटन, आसरा का आश्रय होगा, आशीष का आशीष होगा और दर्शन का तत्सम दर्शन होगा। निम्नलिखित शब्द में तत्सम शब्द की पहचान करनी है। तत्सम शब्द यहाँ पर कौन सा है? तो तत्सम शब्द क्या है? मनुष्य। और इसका तद्भव जो होता है वो किसका है? तो मानुष का। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही जवाब बन जाएगा। मानुष का तत्सम मनुष्य होगा।
सुहाग का तत्सम सौभाग्य होगा, भाभी का तत्सम भ्रातृभार्या होगा, रेस का तत्सम ईर्ष्या होगा। तद्भव से तत्सम बने सही शब्द युग्म को पहचान कीजिए। तद्भव से तत्सम, तो कौन सा तद्भव तत्सम बिल्कुल सही है? पहला यहाँ पर दिया हुआ है पुरुषार्थ, तो पुरुषार्थ तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनेगा पुरुषार्थ, यह बिल्कुल सही है। भतीजा एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनता है भ्रातृज्य। घी दिया है और घी का तत्सम शुद्ध वर्तनी यहाँ पर घृत इस तरह लिखोगे। इसके बाद गोद दिया है तो गोद का यहाँ पर कोड बताया गया है, कोड ना होकर के क्रोड होता है, ठीक है, तो यहाँ पर क्रोड होता है शुद्ध गोद का। तो इस तरह ऑप्शन यहाँ पर आपका एग्जैक्ट बिल्कुल सही ऑप्शन है। तद्भव से तत्सम बने सही शब्द युग्म को पहचानना है और यहाँ पर आपका सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी, तीर्थ का तत्सम बिल्कुल सही है, तीर्थ। यहाँ पर खटिया लिखा है जबकि खाट का होता है खटवा, तो यहाँ पर खाट होना चाहिए था। दो पट्टा लिखा है, द्विपट्ट, दो पट्टा नहीं दुपट्टा, दुपट्टा का होता है, ठीक है, द्विपट्ट। सरजोना लिखा है, सरजोना का सज्जापन है, सरजोना नहीं सजाना का होता है सज्जापन, तो यहाँ पर सजाना होता सच्चापन तब बिल्कुल सही होता, इसलिए ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब होगा, बाकी सब गलत है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव रूप है? तद्भव रूप, तो तद्भव रूप यहाँ पर जैसे कि शब्द का तद्भव, तो शब्द का तद्भव शब्द होगा, तो शब्द का तत्सम क्या होगा? शब्द। ऑप्शन यहाँ पर बी बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न है, निम्न शब्दों में से कौन सा तद्भव होगा? तद्भव, तो तद्भव रूप यहाँ पर होता है गधा लिखा है और गधा का होता तत्सम बनता है गर्दभ, गर्दभ हो गया तत्सम, गधा हो गया तद्भव, तो तद्भव यहाँ पर पूछा है, ऑप्शन बी सही जवाब बन जाएगा। बाकी दर्शन लिखा है तो दर्शन अपने आप में एक तद्भव तत्सम रूप है और यह किसका है? तो दर्शन, दर्शन तद्भव होगा। ग्रामीण लिखा हुआ है तो ग्रामीण नहीं जबकि ग्राम होता है, ठीक है, तो अगर ग्रामीण लिखा है तो गांव होता तो ग्राम होता, ग्रामीण लिखा है तो गंवार होगा, ठीक है। अगर पूछा जाता है कि गंवार का तत्सम क्या होगा तो ग्रामीण होगा। यज्ञमान लिखा है तो यज्ञमान जो है या जजमान जो होता है, जजमान लिखा हो या जिजमान लिखा हो तो इसका तत्सम यज्ञ यज्ञमान होगा, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा है? तत्सम शब्द, तो खीर जो दिया है ये तो तद्भव है, इसका तत्सम क्षीर होता है। अमीय भी आपका तद तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है अमृत।
कोख दिया है तो कोख भी अपने आप में क्या है, तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है कुक्षी, तो कुक्षी होगा इसका तत्सम। नासिका अपने आप में एक तत्सम शब्द है, तो ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब बन जाएगा। किसका है? तो ये नाक जो होता है, नाक, नाक तद्भव है, नासिका तत्सम है। अगला प्रश्न है यहाँ पर अंगोछा, तो अंगोछा का तद्भव शब्द का तत्सम रूप, तो अंगोछा एक हो गया आपका तत्सम शब्द, इसका तद्भव यानी या एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम रूप आपको बताना है। तो अंगोछा का होता है अंग प्रोक्षा, ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब बनेगा। तो अंगोछा का तत्सम रूप हो जाएगा अंग प्रोक्षा। अग्निष्ठिका, तो अग्निष्ठिका लिखा है तो अग्निष्ठिका का क्या होगा? अंगीठी, तो अंगीठी का तत्सम अग्निष्ठिका। अंगरखा लिखा है तो अंगरखा भी तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है अंगरक्षक। तद्भव से तत्सम बने सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए। तो यहाँ पर सत्तू का सतुआ बताया गया है, तो सत्तू का सत्तू होता है इसलिए गलत है। लौंग का यहाँ पर लवांग बताया गया है, लौंग का लवांग ना होकर के लवंग होता है, इसलिए ये भी गलत है। घोड़ा का घोटक बिल्कुल सही है, इसलिए ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब बन जाएगा। गेना का गेंद यहाँ पर बताया गया है, तो गेंद अपने आप में एक तद्भव है, इसका तत्सम होता है कंदुक, कंदुक। तो करेक्ट यहाँ पर ऑप्शन सी सही जवाब है। घोड़ा का तत्सम घोटक होता है, सत्तू का सत्तू होगा, लौंग का लवंग होगा, गेंद का तत्सम कंदुक होगा। तत्सम से तद्भव रूप में बने सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए। तत्सम से तद्भव, तो वत्स एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होता है बछड़ा, बिल्कुल सही है। तो बच्चा लिखा हो या बछड़ा, ठीक है। यहाँ पर वत्स का बालक दिया है, बच्चा होना चाहिए था, इसलिए यह भी गलत है। शब्द, तो शब्द नहीं शब्द होता यहाँ पर, तब यह सही होता। तो यहाँ पर अगर शब्द लिखा होता तो शब्द तत्सम शब्द तद्भव होगा। गोधूल यहाँ पर लिखा है, गोधूल नहीं गोधूम होता है, गोधूम का गेहूँ, तो गेहूँ तद्भव गोधूम तत्सम होता है, इसलिए यह भी गलत है। तो सही जवाब यहाँ पर ऑप्शन ए है। तत्सम से तद्भव बना सही शब्द युग्म यहाँ पर वत्स बछड़ा है, वत्स का तद्भव बच्चा होगा, शब्द का तद्भव तबद होगा, गोधूम का तद्भव गेहूं होगा। तो इस तरह आपने पूरा का पूरा प्रश्नोत्तर जो संग्रह रहा 240 प्रश्न आपने पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया। तो आइए अब अध्ययन खंड सामग्री को कवर करते हैं, उसके बाद पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लेते हैं। अमीय दिया है तद्भव शब्द है, इसका तत्सम अमृत होता है। अक्षर का अक्षर होगा, अनत का अन्यत्र होगा, अमोचर का आमचूर्ण होगा। तो अमचूर का क्या होगा? आमचूर्ण।
अनाज तद्भव शब्द है, इसका तत्सम अन्न होगा। अमोल का तत्सम अमूल्य होगा। आकाश लिखा है तो आकाश अपने आप में क्या है? तत्सम शब्द है, इसका तद्भव बनाओगे तो आकाश होगा, तो आकाश का आकाश होगा। अगाड़ी दिया है अग्रवर्ती होगा तत्सम। अमावस का तत्सम अमावस्या होगा। अकेला का एकल है। अर्पण का अर्पण होगा। अकथ का अकथ्य होगा। अजान का अज्ञान होगा। अगुआ का तत्सम अग्रणी, अस्तुति का स्तुति होगा। अधर्म का अधर्म होगा। ठीक है, तो अधर्म क्या है? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होगा? अधर्म। अधा अध आधा, इसका होता है अर्ध। तो यदि पूछा गया कि निम्नलिखित में से अर्ध का तद्भव क्या होगा, तो आपको ऑप्शन में आधा भी दिख सकता है, अर्ध दिखेगा आधा, है ना। अनशन, तो अनशन में यहाँ पर बड़ा सा हो गया तत्सम में। अनेह तो ऐसनेह होगा। अलग का तत्सम अलग्न होगा। अटारी का अट्टालिका होगा। अछोह का तत्सम अछोभ है। आषाढ़ का आषाढ़ होगा, तो आषाढ़ का तत्सम क्या है? आषाढ़ है। अपढ़ का अपठ होगा, तो अपठ एक तत्सम शब्द है, किसका? अपढ़ का, तो अपढ़ एक तद्भव है। अखरोट का तत्सम अछोट होगा। अड्डा का अट्टा है। अखाड़ा का अछवाट होगा। अगम का अगम्य होगा। अगवाड़ा का अग्रवाट है। अगहन का अग्राहन है। अगुआ का अग्रप है। अगुआ का क्या है? तत्सम, तो अगुआ एक तद्भव शब्द है, किसका? जिसका तत्सम है अग्रप। अचंभा का होगा असंभव, तो असंभव अपने आप में क्या है? एक तत्सम शब्द है और इसका तद्भव क्या होता है? अचंभा। अचकन, अचकन का तत्सम कंचुक होगा। अचानक का तत्सम अज्ञानत होगा। क्या होगा? अज्ञानात। तो अज्ञानात एक तत्सम बनेगा, तद्भव इसका अचानक। तो अचानक कैसा शब्द है? तद्भव। अगला है अचूक, तो अचूक अपने आप में तद्भव है, इसका तत्सम हो जाता है अमोघ। अच्छा एक तद्भव शब्द है, अच्छे इसका तत्सम बनेगा। अछल है तो अछल होगा। असगंध है तो असगंध एक तद्भव है, अश्वगंध एक तत्सम है। असन का तत्सम अशन होगा। असम्मत का अश्वमत है। अछेद का अछेद है। अजवायन, तो अजवायन क्या है? एक तद्भव शब्द है और यवनिका इसका जो है तत्सम है। असोच है, अशुचि है। अटाला का अटाल है। अहीर का आभीर है। अटित का तत्सम अटा है। अहीर का तत्सम आखेट है। अटखेली का तत्सम तत्सम अटखेली है। और अफीम क्या है? अफीम अपने आप में एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है अहिफेन।
अठमासा, अठमासा का तत्सम बनेगा अष्टमास। अस्सी का तत्सम होगा अशीति। अधिष्ठाता, तो अधिष्ठाता एक क्या है आपका? तद्भव शब्द है। अधिष्ठाता एक तद्भव है। अधिष्ठात्री, अधिष्ठात्री इसका जो है तत्सम बनेगा। अलक्षण दिया है, अलक्षण का लक्षण होगा तत्सम। अचवन का आचमन है। अनूठा का अनुत्थ है तत्सम। आलोचना, तो अलोना क्या है आपका एक? अलोना एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है अलवण। अर्घ है, अर्घ का तत्सम अर्क होगा, तो अर्क क्या है? तत्सम शब्द है और इसका तद्भव होता है अर्घ। अम्मा, तो अम्मा क्या है? एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है अम्ब। अधोगामी, अधोगामी का तत्सम अधगामिन। अनकना का तत्सम आकर्णन, अनकना का तत्सम क्या होगा? आकर्णन। अनुगामी का तत्सम अनुगामिन। अनुभवी का तत्सम अनुभाविन। अनुयायी, तो अनुयायी का तत्सम होगा अनुयायिन। अनुरागी का अनुरागिन। अनुराधा का अनुराधना का अनुराधना का तत्सम अनुराधन। अपकर्ता का तत्सम होगा अपकर्त्री। अपहर्ता का तत्सम अपहर्त्री। अवेर का होगा तत्सम अवेला। अभागा तत्सम अभाग्य होगा। अभिनेता का तत्सम, तो अभिनेता एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है अभिनेत्री। अधिमानी का तत्सम अधिमानिन। अच्छत का तत्सम अछत होगा। अठारह का तत्सम अष्टादश होगा। अदरक का आर्द्रक कई बार पूछा जाता है। अपना का आत्मना होगा। आकाश का तत्सम आकार्य होगा। अचरज का तत्सम आश्चर्य होगा। अढ़ाई का तत्सम होगा अर्ध तृतीय। अट्ठानबे का तत्सम अष्टानवति। कितना होगा अट्ठानबे? तो अट्ठानबे एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनेगा अष्टानवति। अट्ठासी, अट्ठासी का तत्सम अष्टाशीति। अभिलाषी, अभिलाषी का तत्सम अभिलाषिन। अपाहिज का तत्सम अपादहस्त। अमित का तत्सम अमित्र। अर्घा का तत्सम अर्घ। अरचना का तत्सम अर्चन। अलता का तत्सम अलगता। अनमोल का होगा अलभ्य अमूल्य, तो अनमोल का तत्सम अमूल्य होगा या अलभ्य होगा। अलसी का तत्सम अतसी होता है, तो अलसी एक अपने आप में तद्भव है, इसका तत्सम होता है अतसी। अलाव का तत्सम होता है अलात। अवगाह का तत्सम अवगाध होगा। असीस का तत्सम आशीष है। अट्ठावन का तत्सम अष्टा पंचाशत है। अड़सठ का तत्सम अष्टाजष्टि है। अनाड़ी का तत्सम अनार्य होगा। अनी का अणि होगा। अनी का तत्सम क्या है? अणि होगा। आभूषण, तो आभूषण अपने आप में क्या है आपका? तत्सम शब्द है आभूषण, जबकि इसका तद्भव होता है आभूषण।
तो कुछ संस्कृत जैसा दिखेगा तत्सम, ठीक है। आदेश, तो आदेश अपने आप में एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होता है आयसु। तो आयसु, आयसु क्या है? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होगा? आदेश। आचर, आचर का तत्सम होता है आंचल। तो आंचल अपने आप में क्या है? तत्सम शब्द है और इसका तद्भव होता है आचर। अवगाह का अवगाध होगा। अवध का अयोध्या, तो अवध अपने आप में क्या है? तद्भव शब्द है और अयोध्या तत्सम है। अवलोचना का तत्सम आलोचन, तो आलोचना अपने आप में क्या है? तो अवलोचना है, अवलोचना क्या है? तत् तद्भव शब्द है, तद्भव, और इसका तत्सम होता है आलुंचन। अवहेलना, अवहेलना का तत्सम होगा अवहेलन। आप देख पा रहे हैं, अवहेलन अगर है तो तत्सम है, और यहाँ पर आ का मात्रा लगा दिया, तद्भव हो गया। आलस का तत्सम आलस्य होगा। आम का तत्सम आम्र होता है। आरसी का होगा आदर्शिका, तो आदर्शिका अपने आप में एक तत्सम है, आरसी तद्भव शब्द है। आग का होता है अग्नि। बढ़ते हैं अगले पेज पर। लिखा है आठ, तो आठ का तत्सम होता है अष्ट। आकांक्षी का आकांक्षिन, आना का होगा आगमन या आणक, आरती का आरार्तिक, आरोही का आरोहीन होगा। आज का तत्सम अद है, तो आज का तत्सम क्या है? अदतन, तो अदतन पढ़ते हो, अदतन, ठीक है, तो अद है। आढ़त आढ़त्व, आपका होगा आत्मा, तो आत्मा एक क्या है? तत्सम शब्द है और तद्भव है आप। आसरा आश्रय, इमली का अमलीका, तो अमलीका क्या है? तत्सम शब्द है और इमली जो है तद्भव है। इकट्ठा का तत्सम एकत्र होगा, इक्कीस का एक विंशति होगा। इक्कीस का तत्सम क्या होगा? संस्कृत में एक विंशति। इकतीस का होगा एकत्रिंशत, इकतालीस का होगा एक चत्वारिंशत, तो इकतालीस का होगा एक चत्वारं एक चत्वारिंशत, ठीक है। उघाड़ना का तत्सम उद्घाटन है, तो उघाड़ना, तो उघाड़ना एक तद्भव शब्द है, ठेठ भाषा में बोल देते उघाड़ो जड़ा, इसको उघाड़ दो ना, उघाड़ना, तो इसका उद्घाटन होगा। उचाट क्या है? उचाट तद्भव है, उच्चाट तत्सम होगा। उछंग का उत्संग है, उजड्ड का उजड्ड का उज्जड होगा, तो उज्जड और उजड्ड। यहाँ पर जा आप देख रहे हैं, फिर पूरा जा है, आधा जा पूरा जा, जबकि यहाँ पर आप देख रहे हैं उजड्ड में डा आधा है फिर पूरा डा है।
तो ये आप देख पा रहे हैं इतना अंतर है तद्भव तत्सम में। उतरना का होगा अवतरण या उन्तरण, तो उतरना अपने आप में एक तद्भव है। उपभोक्ता का उपभोक्तृ होगा, उपमाता का उपमातृ है, उपला का उत्पल है, उल्लंघना का उल्लंघन है, उल्लू का उलूक होगा, कई बार पूछा गया। ऊंट का उष्ट्र है, ये भी पूछा गया। ऊखल का उद्घल है, ऊंचा का उच्च होगा, ऊधम का उद्धम है, आंगन का अंगड़ होगा, आंचल का अंचल है, आंत का अंतर होगा, आंवला का आमलक है, आंस का पास है, आंस, आंस का जो है तत्सम बनेगा पास। अंजलि का अंजलि है, अंगोछा का अंग प्रोक्षा, ये भी कई बार पूछा गया। अखुआ का अंकुर है, अंधेरा का अंधकार होगा, अंगूठी का अंगुष्ठिका है, अंगूठी का क्या है अंगुष्ठिका। अंगिया का होगा अंगिका, आंख का अच्छी है, तो आंख का तत्सम होगा अक्षी। आकर, आकर का होगा आकार, और आवा का तत्सम बनेगा आपाक। इकलौता, तो इकलौता का एकलपुत्र है, इतना का इयत है, तो इयत अपने आप में तत्सम है, इतना तद्भव है। इतवार का आदित्यवार है, ईंधन का होगा ईंधन, तो आप देख पा रहे हैं कितना अंतर है। ई के ऊपर जो है बड़ी के ऊपर यहाँ पर अंक बिंदी लगी है, इतना अंतर है इसमें ईंधन और ईंधन में। तो ये अंक बिंदी लगा गया तो ये आपका तत्सम हो गया, और अंक बिंदी यहाँ से हटा लिया तो तद्भव हो गया। ईसना का होगा ऐषणा, ईख का इक्षु है, ईसा का होगा ईर्ष्या, ईसा का तत्सम क्या है ईर्ष्या है। ईंट का होगा इष्टिका, और उठ का है उत्तिष्ठ। उबालना तद्भव है, इसका तत्सम बनेगा उद्वालन। उजला का उज्ज्वल है, उपास का उपवास है, आज हम उपास हैं, है ना, बोलते ठेठ भाषा में, तो उपास एक तद्भव हो गया और उपवास इसका हो जाएगा तत्सम। इसके बाद है आपका ऊन, तो ऊन एक तत्सम है, यानी ऊन इसका तत्सम है, ऊन जो है क्या है तद्भव है। ऋणी का होगा ऋणिन, एवं का इमी है, एका का ऐक्य है, अरणा का अवगुंठन है, ऐठना का आवेष्टते है, ऐसा का ईदृश है, और का अवर है, ओष का अवस्याय है, ओझा का तत्सम उपाध्याय है। तो उपाध्याय अपने आप में क्या है तत्सम है, जबकि इसका तद्भव ओझा है। ओठ है तो ओठ का ओष्ठ है, ओढ़ना का उपवेष्टन होगा, और ओसार का क्या हो जाएगा तत्सम प्रसार। आमा का अपाक है, अंगुली का अंगुली होगा, अंधा का अंध है, अंश का अंश होगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बड़ा सा हो गया और यहाँ छोटा सा है, तो छोटा सा तत्सम है, तद्भव है, इसका तत्सम हो जाएगा बड़ा सा वाला। कहार है तो स्कंध, कहार का क्या होगा कहार एक तद्भव शब्द है, इसका होगा स्कंध भार। कपड़ा का करपट है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कपड़ा करपट, है ना।
केवट का तत्सम कैवर्त होगा, काना का काड़ा है, करम का कर्म है, कोठी का कोष्ठिका है, कोश का क्रोश होगा, कर्तव्य का तत्सम कर्तव्य है। तो कर्तव्य दिखाओ अपना, तो कर्तव्य क्या है? कर्तव्य एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है कर्तव्य। कोढ़ी का कुष्ठी है, कौवा का काक होता है, कोना का कोण है, किनकी का कणिका होगा, केहरी का केसरी है। तो केसरी तत्सम है, तद्भव केहरी है। कलेश और क्लेश, तो क्लेश आपका एक तत्सम है और कलेश क्या है? तद्भव है। कच्चा का कुपच है, कूची का तत्सम कूर्चिका है। कूची का क्या है? कूर्चिका। उगना का उद्गात है, औंदना का उन्माद या उद्विग्न है। उड़ना या उड़ान का उड्डयन होगा, तो उड्डयन अपने आप में एक तत्सम है, किसका? उड़ना का या उड़ान का। उनतीस का उन त्रिंशत होगा, उन्नीस का एकोनविंशति है। उड़ेलना, उड़ेलना का उद्वारण होगा, उकेरना का उत्कीर्ण होगा, उखाड़न उखड़ना का होगा उत्खात, उघटना का तत्सम उत्कथन होगा, औटाना का उत्तापन होगा, और का अपर होगा, औंधा का अवमूढ़, औंधा क्या है? तद्भव शब्द है, और औंधा का होगा अवमूढ़। अंगरखा का अंगरक्षक होगा, जहाँ पर चंद्रबिंदी लगेगी वहाँ आप तद्भव लगाइएगा। तो चंद्रबिंदु यहाँ पर भी अंगीठी है, अंगी अग्निष्ठिका होगा, अंगूठा का अंगुष्ठ होगा, आँच का होगा अर्ची। तो जहाँ पर भी आपको चंद्रबिंदी दिखे जनरली क्या आप मानोगे? तद्भव शब्द। कंगन का होगा कंकड़, कंघी का कंकती, कई का कति होगा, कचहरी का कृत्य गृह है। तो कचहरी अपने आप में कौन सा शब्द है? तद्भव शब्द है। इसका जो है तत्सम बनता है कृत्य गृह। कुंजी कुंचिका है, कुछ का होता किंचित, तो कुछ अपने आप में एक तद्भव शब्द है और किंचित होता है तद्भव, कुछ का तत्सम हो जाएगा किंचित। कुम्हड़ा, कुम्हड़ा का होता है कूष्मांड, क्या होता है? कूष्मांड। और कुम्हड़ा अपने आप में एक तद्भव शब्द है, कुम्हड़ा का होगा कूष्मांड। अगला है कौन, तो कौन एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम है कापुनः। तो कापुनः क्या है? तत्सम शब्द है, किसका? कौन का। क्यों का होगा किम पुनः। कटहरा, कटहरा का होगा काष्ठ, क्या होगा? काष्ठ गृह। कटहल का होगा कंट की फल, तो कटहल का होगा कंटक फल। अगला है कड़ाह, कड़ाह का होगा कटाह, कपूत का कुपुत्र, काठ का होगा काष्ठ, काज या कारज का होगा तत्सम कार्य। तो कार्य एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होता है कारज या काज। कान का होगा कर्ण, कान्ह या कान्हा का होगा कृष्ण, किशन का होगा कृष्ण, तो किशन का भी कृष्ण होगा, ठीक है। तो यहाँ पर किशन लिखो, तो कान्हा या कान्ह या किशन, इसका तत्सम बनेगा कृष्ण। कंकड़ का होगा करकर, कंघा का होगा कंक।
कंडिहार का होगा कर्णधार। करतूत का कर्तव्य है, तो करतूत अपने आप में एक तद्भव शब्द है और कर्तव्य एक तत्सम शब्द है। करदम का होगा करदम, करदम का होगा क्या? करदम। करवट का होगा करवर्त या करपत्र, करिया का कर्णिक, करेला का कारुबेल, करौंदा का करमर्द है, कलसा का कलश होगा, कलाई का कलाची है, कली का कलिका है, कलेवा का कल्य है, कसना का तत्सम है कर्षण। कहानी, तो कहानी अपने आप में एक तद्भव शब्द है और कहानी का तत्सम हो जाता है कथनिका। कांटा का कंटक है, काजल का कज्जल है, कोख का कुच्छी है, कोढ़ का कुष्ठ है, कोयल का कोकिल है, कौड़ी का कपर्दिका है। कौर, कौर का होगा कवल, तो कवल अपने आप में एक तत्सम है और कौर जो है तद्भव है। क्यारी का होगा क्यादारिका, क्यारी का क्या होगा? केदारिका। सिंघाड़ा, सिंघाड़ा का क्या है? श्रृंगाटक, तो कई बार पूछा जाता है। खार का छार है, खान का खनी है, खजूर का खरजूर होगा। खड़ाऊ का काष्ठ पादु है, खड़िया का खटिका है, खड्ड का खात है और खत्री का क्षत्रिय है। तो क्षत्रिय अपने आप में एक तत्सम है, इसका तद्भव होता है खत्री। अगला है कंधार, तो गांधार होगा। कंधार क्या है? तद्भव है, गांधार इसका तत्सम है। ककड़ी का करकटी है, कक्कड़ का करकर है, कच्चा का कसड़ होगा, कछार का कच्छ है, कछुआ का कच्छप है, कटार का कट्टार है, कठौत का काष्ठपात्र है, कड़ा का कटक होगा, कड़ुआ का कटुक होगा, कढ़ना का कर्षण है, कतक का कुंता है, कत्ती का करतरी है, कत्थक का कथक है और कत्था का क्वाथ है। काजल का कज्जल है, काटना कर्तन है, काटी का कर्तरी है, काम का कर्म है, कायर का कातर होगा। किवाड़ का कपाट, तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है किवाड़ और कपाट, और शायद आर ई आर ओ पिछली बार पूछा हुआ है। किसान का कृषाण या कृषक होगा, कुंवारा का कुमार है, कुंदन का कुंद है, कुआं का होगा कूप, कोई का कुआ है, कुटिया का कुटी होगा, कुत्ता का कुक्कुर है, कुदाल का कुदाल है, कुनकुना का कदुषण है और कुनबा का होगा कुटुंब। खपड़ा या खप्पर या खोपड़ा का होगा खरपर, खपाना का छेपड़ है, खाट का खटुआ है, खीर का छीर होगा, खुदरा का क्षुद्र है, खुर का छुर है, खुरपा का छुरप्र है, खूंटा का छोड़ है, खेप का छेप है, खेल का केली है, खेदक का छेपक है, खोई का क्षोद्र है, खोज का होगा क्षोद, खेत का क्षेत्र है और खेती का क्षेत्री, तो खेत खेती क्षेत्र क्षेत्री।
अगला है आपका कत्था तो क्वाथ हो गया, कनेर का कणेर है, कन्नौज का कान्यकुब्ज है। तो कभी प्राचीन नाम में भी पूछा जाता है एंशिएंट हिस्ट्री वगैरह से आपसे प्रश्न, कान्यकुब्ज ठीक है। कपटना का कल्पन है, कपास का करपास है, कपूर का कर्पूर है, कई बार पूछा गया है। कब का कदा है, कबड्डी का कपर्दी है, कबाड़ का करपट है। तो बेसिकली आपसे जो एग्जाम में पूछा जाता है वो कपड़ा का पूछ लिया जाता है। कपड़ा का तत्सम क्या होता है? करपट होता है। यहाँ कबाड़ का भी दिया है करपट, तो ध्यान दीजिएगा एग्जाम में आपसे कपड़ा का पूछा गया है बार बार, क्या होता है? करपट। अगला है कबूतर, तो कबूतर का होता है कपोत, कमंडल का होगा कमंडलू। देख रहे हैं आप कितना अंतर है, कमंडल लिखा है और यहाँ पर छोटा ऊ का मात्रा लगा दिया गया अल्लाह पर, तो हो गया तत्सम। करतार का होगा करतार। कुबड़ा का कुब्ज है, कुम्हार का कुम्हार या कुंभकार है, कुल्हड़ का कुल्हड़ है, कुल्हाड़ा का कुठार होगा, केंचुआ का किंचिलिक होगा, केंचुली का कंचुक है, केकड़ा का करकट होगा, केवड़ा का केबिका है, केला का कदली है, ये कई बार पूछे गए हैं। कैथ का होगा कपित्थ, ठीक है, तो कैथा या कैथ पढ़ते हो आप ना, ठेठ भाषा में जो फल होता है कैठा, तो कपित्थ जम्बू फल पार भक्षणम, तो कपित्थ संस्कृत नुमा है, तो ये तत्सम हो जाएगा। कैसा है तो कैसा का होता है कीदृश, कीदृश क्या है? तत्सम है, किसका? कैसा का, तो कैसा एक तद्भव है। खंभा का होगा स्तंभ, खांसी का होगा कास, तो चंद्रबिंदी दिख रही तो ये तद्भव होगा ही होगा, और कास इसका होता है तत्सम। खुजली का होगा खरजू, गलना का गलन है, गलना क्या है? तत्सम तद्भव है और इसका तत्सम गलन होगा। गर्मी का ग्रीष्म है, गोबर का गोमय या गोमल होगा। गिरना का गणन है, गणेश का गणेश है। गांव का ग्राम होगा, गधा का गर्दभ कई बार पूछा गया है, गात का गात्र है। बढ़ते हैं अगले पेज पर। गेहूं का गोधूम होगा, गेहूं का तत्सम क्या बनेगा? गोधूम, ये भी कई बार आपकी पूछा गया है एग्जाम में। गुण का गुण है, गोरा का गौर होगा, गहरा का गंभीर है, गगरा का गरगट है, गठन का घटन है, गठना का ग्रथन है, गठना का क्या होगा? ग्रंथन। गढ़ना या गड्ढा तो गर्त होगा, तो गर्त एक संस्कृत में हो जाएगा, तत्सम है गर्त, तो गढ़ना या गड्ढा। गहन का ग्रहण है, गांठना का ग्रंथन है, तो यहां पर देख पा रहे हैं गठना दिया हुआ है या गांठना, तो दोनों का क्या है? ग्रंथन। गाल का होगा गल या गढ़, तो गाल एक क्या है आपका? तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है गढ़ या गल। गिरगिट का होगा गलगति। गुंधना, गुंधना का होगा गुध। गुठली, गुठली का होता है गुटिका।
चकवा का चक्रवाक है, चबूतरा का चत्वर है, चमगादड़ का चर्म चटक है, चमार का चर्मकार है, चमेली का चंपकवेली है, चांद का चंद्र है, चालीस का तो वही संस्कृत में आप करना है ना, चत्वारिंशत। चुनना का चयन होगा, चुल्लू का चुलूक है, चूरमा या चूरा का चूर्ण होगा, चूल्हा का चूल्ली है, चेटका का चित्या है, चेला का चेटक है और चोटी का चूड़ा होगा। जमाई या जमाई का जामात्री होगा, तो जमाई या जमाई क्या होगा? जामात्री। जेठ का ज्येष्ठ है और जुगति का युक्ति है, जुआ का दूत है, जुआ का क्या है? दूत है। जो का यह होगा, यह है ना, या लगा फिर विसर्ग लगा दिया गया। जोड़ा का युक्त है और जुगति का युक्ति है। जनेऊ का यज्ञोपवीत है, जागना का जागरण होगा, जीरा का जीरक है, जैसा का या होगा यादृश्य होगा, झीवर का धीवर है, झुकना का अद्युक्त है, झीना का जीर्ण होगा। आप समझ पा रहे हैं? तो जीरा का जीर्ण नहीं, जीरा का क्या होगा? जीरक, और झीना का होगा जीर्ण। ध्यान देना है, नहीं तो जीरा का आप जीर्ण लगा के चले आओ, तो जीरा का जीरक होगा, जबकि जीर्ण जो है वो झीना का है। अगला है दोस्त, गुंदना का गुद हो जाएगा, गुठली का गुटिका है, गुट्ट का गोष्ठ है, गोखरू का गोछुर होगा, गेंद का गंदुक है, तो गेंद जनरली जो है तद्भव शब्द है और गेंद का होता है गन कंदुक, ठीक है। गोद का क्रोड है, गौना का गमन होगा, ग्वाल का गोपाल है, गवैया का गायक होगा, घी का घृत है, घी का तत्सम घृत होगा, घिरना का ग्रहण है, घिसना या घोषणा का घर्षण होगा, घोड़ा का घोटक है, कई बार पूछा जाता है। घुंघची तो गुच्चा हो, गुज्जा होगा, तो घुंघची है, घुंघची एक तद्भम तद्भव शब्द, यहाँ पर चंद बिंदी लगा पहचान लोगे, तद्भव हो जाएगा, और इसका क्या होगा? गुंजा। घूंघट का है तो घूंघट का होगा है गुंठन, तो घूंघट एक तद्भव शब्द होगा, चंद बिंदी लगी है लगा दोगे तद्भव हो जाएगा, इसका तत्सम बनाओ गुंठन होगा। चेला का चेटक है, चोटी का चूड़ा है, चौकोना या चौकोर का चतुष्कोण है, चौगुना का चतुर्गुण है, चौड़ा का चतुष्पदक है, चौमासा का चतुर्मास है, चौरासी का चतुर्शीति है, छां का छाया होगा, तो छाह और छाया, तो छा जाता है तत्सम है, छाह जो है तद्भव होगा। छो का क्षोभ है, छाता का छत्रक होगा, छप्पे का षटपद होगा, छोटा का शूद्र है, छेद का छिद्र है, और छाजन, छाजन का छाद या छादन है, छिलका का सकल होगा, तो छिलका अपने आप में क्या है? एक तद्भव शब्द है, और सकल इसका होता है तत्सम।
जड़ का जटा है, जब का यदा है। झूठा का जुष्ट होगा, टकसाल का टंकसाला है, टाका का टंक है, टाट का तंतु है, टूटना का त्रुटेत क्या है? त्रुटेत। तो याद रखना है टूटना क्या है? तद्भव है, इसका तत्सम क्या बनेगा? त्रुट्यते। टोली का तोलिका है, ठग का स्थग है, ठहर का स्थल है, ठौर का तुंड है, डाइन का डाकिनी है, डंडा का दंड है, डिम्ब का दम्भ है, तिकोना का त्रिकोण होगा, तमोली का तांबूलिक है, क्या है? तमोली का तांबूलिक, तिनका का होगा तृण। घड़ा का घट है, चना का चड़क है, चूना का चूर्ण होगा। चाक का चक्र है, चाक का क्या होगा? चक्र। चरण का चरण होगा, चितेरा का चित्रकार है, चबाना का चरवण होगा, चिड़िया का चटिका है, चांदनी का चंद्रिका, जैसे चांद का चंद्र तो चांदनी का चंद्रिका। चौथा का चतुर्थ, चौपाया का चतुष्पद होगा, चौक चौका का चतुष्क होगा, चौखट का चतुष्खाट होगा। ठीक है, चौखट का क्या होगा? चतुष्काठ। अगला है आपका जड़ का जटा, जब का यदा, जम्हाई का होगा जृभिका, जाड़ा का जाड्य है, जोगी का योगी है, तो जोगी योगी, तो योगी क्या अपने आप में तत्सम है, जोगी तद्भव है। जंतर का यंत्र होगा, जांघ का जंघा है, जलन का ज्वलन होगा, जग का जगत है, जवान का युवान है, जोबन युवन कई बार पूछा गया है, जौ का यो, जत्था का यूथ है। इसके बाद है आपका तांबा का ताम्र होगा, तालाब का तड़ाग है, तिख या तीखा का तीक्ष्ण होगा, त्रिगुना का त्रिगुण है, तुरंत या तुरत का त्वरित होगा, तेरह का त्रयोदश होगा, तेल का तैल है, तेल का तैल, तेवर का त्रिकुटी, तैसा का तादृश, तेरह का तव या केर होगा, तोंद का तुंद होगा और त्यों का होगा तदायवम। अगला है तपसी, तपसी का होगा तपस्वी, त्योहार का तिथिवार है, तुम का तुष्मे होगा, ताव का ताप है, तीजा का तृतीयक है, थोड़ा का स्तोक है, थन का स्तन होगा, थल का स्थल है, थमना का स्तंभन है, थान का स्थान होगा, थाल का स्थाल है, थाली का स्थाली है, देवर का दिवर है, दाद का दद्रु है और दक्ष का दक्ष होगा। धरती का धरित्री, धूरी का धूलि है, धीरज का धैर्य हो, धनिया का धानिका होगा, तो धनिया का क्या है? धनिका है, धर्म का धर्म होगा। धुआं का धूम्र है, धान का धान्य होगा, धुनि का ध्वनि है, निहाई का निघाती है, निगलना का निर्गलन है, नाखून का नख होगा, नीम का निम्ब है, नाच का नृत्य है, नाती का नप्त्री है, नींद का होगा निद्रा। नाव का नौका, नाहर का नरहरि है, नाहर का क्या होगा? नरहरि। निश्चल का होगा निश्चल, पट्टा का पट्ट है, पट्टी का पट्टिका है, पड़ताल का होगा परितोलन, पनहा का पड़ी परिणाह है, क्या है? पनहा एक तद्भव है और परिणाह इसका तत्सम होगा। पनवार का पर्ण है, पत्थी का पर्यस्त है, पहेली का प्रहेलिका है, पान का पर्ण होगा।
पाही का पाथेय है, पाही क्या है? तद्भव है, इसका तत्सम क्या बनेगा? पाथेय। पाहुना का प्राघूर्ण है, पिछौरा का पक्षपट है और पिटारा का होगा पिटक। दिवाली, दिवाली अपने आप में एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है दीपावली, तो दीपावली हो गया तत्सम, दिवाली हो गया तद्भव। देखना का दृश्य है दीठ, दीठ का होगा दृष्टि। दस का दस है, ठीक है, तो दस और दस। दामाद का जमाता होगा। दूल्हा का दुर्लभ है, दूल्हा, दूल्हा का क्या है? दुर्लभ। गधा का क्या? गर्दभ, तो यहाँ पर क्या है? दूल्हा दुर्लभ, गधा गर्दभ। दुरद्र का दिव्रद है, दांत का दंत होगा। दिया का दीप है, दूजा या दूसरा का द्वितीय होगा। दर्शन का दर्शन है, ठीक है, तो दर्शन दर्शन। दूना का द्विगुण है, दही का दयो है। दुबला का दुर्बल होगा, दूब का दूरवा होगा। दसवां का दसम है। निठुर का निष्ठुर है, नखत का नक्षत्र है, नाक का नासिका है, नींबू का निम्बक है। नीम का निम्ब था, नेवता का निमंत्रण होगा। निबाह का निर्वाह है, नहान का स्नान है, तो नहान स्नान, स्नान अपने आप में तत्सम है और नहान इसका तद्भव है। कौन सा नियम लगाए हो, कौन सा नियम है, तो नियम अपने आप में एक तद तत्सम है और नेम जो है वो तद्भव शब्द है, ठेठ बिल्कुल नेम। नस स्नायो है, नया का नव होगा, नाई का नापित होगा, नेह का स्नेह है, तो स्नेह और नेह। नयन का नयन होगा, नंगा का नग्न है। नंदोई का होगा, नंदोई का क्या होगा? ननांद्रिपति। पिटारा का पिटक है, पिता का पितृ होगा, पिरोना का प्रोत होगा, पीठा का होगा पिष्टक, पीड़क का पीड़क, पीपल का होगा पिप्पल। पीर का पीड़ा है, पीला का पीत होगा, पुतला का पुत्रक है, पूछना का पृषण होगा, पूरा का पूर्ण है, पेंदा का पिंड है, प्रणेता का प्रणेत्री है, पड़ोसी का होगा प्रतिवेशी, पड़ोसी का क्या है? प्रतिवेशी, और पड़ोस का होगा प्रतिवेश, तो पड़ोस पड़ोसी, प्रतिवेश प्रतिवेशी, पीछे का होगा पश्चात, क्या होगा? पश्चात। दाढ़ी है तो आपकी जो दाढ़ी है, दाढ़ी है ना, तो दाढ़ी का क्या होगा? दंतिष्ट, क्या होगा? दंष्ट्रिका। दबाना का दबन है, दोहता का दौहित्र है, दुपट्टा का दुपट्टा है, दाई का धात्री या धाया है, दाख का द्राक्षा होगा, दोहरा का द्युधा या श्रित है, दोना का द्रोण होगा, धोना का धावन है। नंदोई का हो गया, नहाना का है क्या? नखहरण, तो नहना लिखा है, नहना, नहाना नहीं नहना। नेवला है, नेवला का नकुल होगा, नैहर का ज्ञातिगृह है, तो नैहर, नैहर का क्या होगा? ज्ञातिगृह। नोचना का होगा लुंचन, धरत्रा का होगा धरत्री। धाम का धामन, नमक का लवण होगा। नांद का नंदक है, नाता का ज्ञाति है, नारियल का होगा नारिकेल, कई बार पूछा गया है। पीछे का पश्चात हो ही चुका होगा, पीठ का है पृष्ठ, पीढ़ा का होगा पीठक, पराठा का होगा परपट। तो पराठा आपने भूल लिया होगा, खाया होगा। पराठा का क्या है? परपट। और कपड़ा का क्या था? करपट। और कबाड़ का भी था क्या? करपट। पराठा है तो परपट। पहर का प्रहर होगा, पोखर का पुष्कर है, पोथी का पुस्तक होगा। तो पुस्तक अपने आप में एक तत्सम शब्द है और पोथी है तद्भव। पूंजी का पुंज है, पुआ का होगा पूप, प्रणाली का प्रणाली। तो प्रणाली अपने आप में क्या है? तत्सम है। प्रणाली एक तद्भव शब्द है। पीढ़ी है, पीठिका है। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। पाना, तो पाना एक तद्भव शब्द है, इसका होगा प्रापड़। पांत का पंक्ति है, पगहा का प्रग्रह है, पतला का प्रतनु है, पत्ता का पत्र होगा। तो कई बार ये भी पूछा गया है। परख का परीक्षा है, तो परीक्षा अपने आप में क्या है? एक तत्सम है, और परख इसका क्या है? तद्भव शब्द है। तो याद रखना है, इंपॉर्टेंट पूछा भी गया है कई बार। पतोहू, तो गांव वगैरह हम ठेठ भाषा में बोल देते पतोहू आई भाई, पतोहू मानी पुत्र वधु, पतोहू इन लड़के की जो है दुल्हनिया, तो पतोहू हो गया पुत्र वधु। परछाई, परछाई तद्भव शब्द है और तत्सम होगा इसका प्रच्छाया। पाक का पक्ष है, पकवान का पकवान होगा। पाती का पत्रिका है, पाहन का पाषाण होगा। तो पाषाण एक तत्सम शब्द है, पाहन तद्भव होगा। पक्का का पक्व है, पूंछ का पुच्छ होगा। पल्ला का पल्लव है, पहुंच का प्रभुत्व होगा। परिवा का प्रतिपदा है, पूछा गया कई बार। पन्ना का पर्ण है, पुजारी का पूजाकारी है। पुराण का पुराण होगा, पिटारा का पिटक है, फागुन का फाल्गुन होगा, फावड़ा का परशु है। फोड़ा का स्फोट है, फांसी का पासिका है, फूल का पुष्प होगा, फहराना प्रसारण है, फांदना का होगा फड़न। बिछड़ना का विच्छेद है, बिछाना का विस्तरण है, बिनना का भीषण, बिसरना का विस्मृत है, बीच का द्यूच होगा। बीड़ा का बीटक है, बीतना या बीता का व्यतीत होगा, बीन का बीड़ा है। बीहड़ का विकट होगा, बुढ़ा का वृद्ध है, बुढ़िया का वृद्धा है। तो वृद्ध शब्द क्या हो जाएगा? तत्सम। और बूढ़ा बुढ़ा हो जाएगा आपका तद्भव। बुढ़िया वृद्ध वृद्धा हो जाएंगी। बुरा का है विरूप। बूंद का बिंदु है, बेचना का विक्रय होगा। तो विक्रय एक तत्सम है और बेचना एक तद्भव है। परसों का परश्व होगा, पहरुआ का प्रहरी है, पूरब का पूर्व है, परस का स्पर्श है, प्यास पिपासा होगा, पसारना का प्रसारण होगा, पांव का पाद है, पलड़ा का पटल होगा, पपड़ी का परपटी है, पास का पार्श्व है, पंद्रह का पंचादश होगा, पंसारी का होगा पंडशालिक, पसरना का प्रसरण है, पहचान का होगा प्रत्यार विज्ञान। ठीक है, पहचान का होगा पृथ्वी विज्ञान। पखवारा का पछुआर है, और फांस या फांसी का पाश होगा, फूटना का स्फुटन है, फेंकना का प्रेषण होगा, फोड़ना का स्फोटन है, फिटकरी का होगा स्फटिक, बंसी का बंसी है, वखान का व्याख्यान होगा, बघारना अवधारणा, तो अवधारणा एक तत्सम शब्द है और बघारना एक तद्भव शब्द है। वचन का होगा वचन, बटुआ का वर्तुल है, बटेर का वर्तक होगा, बढ़ई का वर्धक की होगा। तो बढ़ई शब्द क्या है? तद्भव है और इसका तत्सम हो जाएगा वर्धक। वदन का वदन है, बदन, तो बदन और वदन। बनिया का वणिक होगा, वरात का बरयात्रा है, बेचना का विक्रय होगा। बेटा, हे बेटा, तो बेटा क्या है? तद्भव है, बटु इसका तत्सम हो जाएगा। बेघना का बेधन होगा, बेधर्म का विधर्म है, वेन का वेणु है, बेबस का विवश है, बेल का बिल होगा, बयन का वचन होगा। तो वचन अपने आप में क्या है? तत्सम है, और वदन तत्सम है, वदन तत्सम है, वचन बयन है। बोना वपन है, बोहनी का बोधन है, बौर का बेली है, ब्याह का विवाह, तो विवाह और ब्याह, तो विवाह क्या है? तत्सम है, ब्याह एक तद्भव। ब्यौरा या ब्यौरा, तो विवरण होगा, तो विवरण अपने आप में एक क्या तत्सम है, इसका तद्भव होता है ब्यौरा या ब्यौरा। बादल का वारिद होगा। बच्चा बछड़ा है ना, कई बार पूछा गया, ये भी वत्स है। वंश का वंश होगा, बिच्छू का वृश्चिक है, है ना, तो बारह राशियां वृश्चिक है ना, मीन कुंभ मेष जो भी है। वेदना का वेधन होगा। पलंग कई बार पूछा गया है, पलंग, पलंग का होता है पर्यंक। पानी का पाणी है, पूष का पुष्य होगा, पूत का पुत्र है, पोता का पौत्र होगा, परमार्थ का परमार्थ है, पत्थर का प्रस्तर है। पसीना का होगा प्रसवीर या प्रसविन्न, पिया का प्रिय होगा, पुरुषार्थ का पुरुषार्थ है, पुतली का पुत्तलिका है। बारात का बरयात्रा, बहरा का बधिर हो गया। बहुरना का व्याघुट है, बहू का वधु होगा। बांझ का बंध्या कई बार पूछा गया है, बांस का वंश होगा, बाह का बाहु है, बाघ का व्याघ्र होगा। वात का वार्ता है, बालम का वल्लभ होगा, बालू का बालुका है, बिखरना का विकीर्ण है। बिच्छू का वृश्चिक होगा, बींधना का वेधन होगा, विनती का विनती है, विनती विनती। बावला का बातुल होगा, बाजा का वाद है, वर्षना का वर्षण है, बहनाऊ बहनोई, तो बहनोई का होता है भगनीपति। बगुला का वक होगा, बरस का वर्ष होगा, बजरंग का वज्रांग होगा, बौना का बामन होगा। आगे बढ़ते हैं। बाड़ी का वाटिका है, बत्ती का वर्तिका है, बनारस का वाराणसी है, तो बनारस क्या है? तद्भव शब्द है, वाराणसी तत्सम है। वंदर बानर है, बांगना का बंधन है, बिकना का विकरण है, बसेरा का वासगृह है, बूटी का वृत्तिक है, बांध का बंध होगा। बीस का विंशति है, बिजली का विद्युत होगा। बारह का द्वादश है, बहन बहन का भगिनी है, बैल का होगा वृषभ।
भाला का भल्ल है, भिगोना का अपूयंज है, भीत भीति का भित्त है, तो भीत भीत या भीत का भित्ति होगा, भुगतना का भुक्ति है, भुट्टा का भृष्ट है, भोनना का भर्जन होगा, भैंस का महिषी है, भैंस का महिषी है और भैंसा का महिष है। तो आपके एग्जाम में अगर पूछ ले कि भैंसा का क्या होगा, तो भैंसा हो जाएगा पुल्लिंग में, भैंस है स्त्रीलिंग, तो इकार यहाँ पर इकारांत आपको दिख रहा है महिषी, तो इकारांत हो गया, तो ये हो जाएगा आपका सिंपल सी बात भैंसी, तो भैंस का हो गया महिषी, भैंसा का महिष। भोजपत्र भूर्जपत्र है, भाभी का भ्रातृ भार्या है, भीतर का अभ्यंतर होगा, भंवरा का भ्रमर है, माला का माल है, मक्खी का मच्छिका है, महावत महापात्र है, महुआ का मधुक है, मांझिल या मांझी का मध्य होगा, मांड का मंड है, माथा का मस्तक होगा, मारना का मार मारण है, मिटना का मृष्ट है, मीठा का मिष्ट है, मुंह का मुख होगा, मूर्ध का मूर्धन होगा, मूछ का शमश्रु है, मूंज का मुंज होगा, मैया का मातृका है, मैला का मलिन होगा, बाया का वाम है, बकरा का वर्कर होगा, भादों का भाद्रपद है, भिखारी का भिक्षाकारी है, भीख का भिक्षा है, भाप का वाष्प है, भिक्षुक का भिक्षुक है, भीषम का भीष्म है, भालू का भल्लुक है, भूख का बुभूषा, भौं का भ्रू, भगत का भक्त, भभूत का विभूति, भाई का भातृ। भंवरा का भ्रमर होगा, माला का माल्य है, तो भंवरा भ्रमर कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। मक्खी का मक्षिका है, मक्खी का क्या होगा? मक्षिका होगा। मेघ का मेघ होगा, तो मेघ क्या है? अपने आप में तत्सम है, इसका तद्भव होता है मेघ। मौत का मृत्यु है, मौर का मुकुट होगा, मंडुआ का मंडप है, महंगा का महार्घ है, तो महंगा का क्या होगा? महार्घ तत्सम। मुखिया का मुख्य है, मरना या मरण का मरण होगा, माँ का मातृ होगा, मूंग का मुद्ग होगा, मदारी का मंत्रकारी, मानुष का मनुष्य, तो मनुष्य तत्सम है और मानुष तद्भव शब्द है। मंगलवार तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है भौमवार। मंजन का मज्जन होगा, तो मज्जन क्या है? तत्सम शब्द है, जबकि मंजन तद्भव है। मूछ का श्रमश्रु है, मूंज का मुंज होगा, मैया का मातृका है, मैला का मलिन होगा, मोटा का मुष्ट है, मोटी का मौक्तिक है, मिट्टी का मृत्तिका होगा, तो मृत्तिका अपने आप में एक तत्सम है और मिट्टी तद्भव होगा इसका। मक्खन का मंथज होगा, ठीक है, तो मक्खन तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है मंथज। मुट्ठी का मुष्टि है, मुट्ठी का क्या होगा? मुष्टि। मौसी का मातृश्वासा, यक्ष का यत्र होगा, यहाँ का अत्र होगा, रीठा का अरिष्ट है, राजपूत का राजपुत्र होगा, राखी का रक्षिका है, रहट का अरघट होगा, रत्ती का रत्तिका है।
भतीजा का भ्रातृज्य होगा, भखना का भक्षण है, भगवान का भगवत होगा। तो भगवान तद्भव शब्द है और भगवत तत्सम है। भदंत का भद्र होगा, भावज का तत्सम भ्रातृजाया होगा, भरना का भरण है, भला का भद्र होगा, मांग का यहाँ पर भांग है तो भांग का जो है वो भृंगी होगा। तो भांग तद्भव शब्द है क्योंकि यहाँ पर चंद्रबिंदी दिखी, तो जहाँ पर चंद्रबिंदी होगी आपको तद्भव शब्द समझना है। भृंगी इसका तत्सम बनेगा। भांजा का भागनीय होगा, भाट का भट्ट है, भाड़ का भ्राष्ट है, भाड़ का क्या होगा? भ्राष्ट्र, भाड़ा का होगा भाटक। मंजीरा का मंजीर है, मड़ई का मंडप होगा, ठीक है, मड़ती का मड़न है, मच्छर का मसक है, मछली का मत्स्य है, मधुमक्खी का मधुभक्षिका है। मधुमक्खी तद्भव शब्द है, इसका तत्सम मधुभक्षिका होता है। मनका का मणिका होगा, मनिया का माणिक्य होगा। महंत, तो महंत एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है महत्व। महात्मा, महात्मा तद्भव है, तत्सम होता है महात्मन, ठीक है। महामना महामनस। महारानी, तो महारानी तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनता है महारागी। तो राखी का रच्छिका, रहट का घट है, रत्ती का रत्तिका है, रेणु का रेणु है, रखना का रक्षण है, रगड़ना घर्षण होगा, रस्सी का रज्जु रश्मि है। रहना का तो रहना तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है स्थैर्य। राई, राई तद तद्भव है, इसका तत्सम राजिका होगा। राख का छार है, ऋष का रूष है, रीक्ष का रिक्ष होगा, रोना का रुदन है, रुपया का रूप्य है। तो रुपया अपने आप में तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है रूपया। तो यहाँ पर रा पर जो है आप देख पा रहे हैं रुपया लिखा हुआ है, छोटा ऊ का मात्रा है, ठीक है। तो यहाँ पर छोटा ऊ का मात्रा है, जबकि आप तत्सम बनाओगे तो रा पर जो है वो बड़ा ऊ का मात्रा लगेगा, रूपया, ठीक है। तो रूप्य होगा इसका तत्सम। रूखा का होगा रूक्ष। रानी है, रानी का रागी होगा, तो महारानी का महारागी, रानी का रागी। रीता का रीता, रीता अपने आप में एक क्या है, तद्भव शब्द है। तो रिक्त अगर पूछा जाता है कि रिक्त का तत्सम यानी रिक्त एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव क्या होगा, तो रीता होगा। रीस ईर्ष्या होगा, रैन का तत्सम रजनी होगा, रोवा का रोम होगा, तो रोवा, ठीक है, तो रोवा है, रोवा टूट गया, तो रोवा, ठीक है। तो यहाँ पर रोवा का जो है तत्सम क्या होगा, रोम, तो रोम हो गया तत्सम, तो तद्भव क्या बनेगा, रोमा, ठीक है, चंदबिंदी है रोमा। अगला है लांघना का लंघन होगा, लंगोट का लिंगपट्ट है, तो ये भी कई बार पूछा जाता है। लंगोट लिंगपट्ट है, लाठी का याष्टि है, लहसुन का लहसुन होगा, लोहार का लौहोकार है, लौंग का लवंग होगा, लाख का लक्ष्य है, लंबा का लंब होगा, लकड़ी का लगुड़ होगा। लटकना का, तो लटकना अपने आप में एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बनेगा लटन।
साग, क्या लिखा हुआ है? साग। तो साग तद्भव है, इसका तत्सम होता है साक। शीशम का सिंसपा होगा, सात का सप्त होगा, सगा का स्वकीय होगा, सीढ़ी का श्रेणी है, सरबस का सर्वस्व है, सुमिरन का स्मरण है, सगुन का शकुन होगा, सतसई का सप्तशती है, सुबरन का स्वर्ण होगा, सलाई का सलाका होगा। सलाई का क्या होगा? सलाका। सिर का सिर है, तो यहाँ पर छोटा सा, यहाँ बड़ा सा हो जाता है। संन्यासी लिखा है तो संन्यासी अपने आप में क्या है? एक तद्भव शब्द है, जबकि तत्सम क्या है? सन्यासी। तो संन्यासी हो गया तद्भव और सन्यासी हो गया तत्सम। साखी का होगा साक्षी। सियार का श्रृंगाल है। सीख का शिक्षा होगा, तो शिक्षा एक तत्सम शब्द है और तद्भव होता है सीख। सुहाग का सौभाग्य है, शीला का शीतल होगा, सोहन का शोभन है, तो सोहन का शोभन है, सास का श्वश्रु है, ससुराल का स्वसुराल है। तो ससुराल अपने आप में एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है स्वसुरालय। सहारा का सहाय होगा, तो सहारा अपने आप में तद्भव है, तत्सम होता है सहाय। सांड लिखा है तो सांड का क्या होगा? संड होगा। साढ़ू है तो सियाल वोढर होगा, सांवला का श्यामल होगा, सांस का श्वास है, सांसद का शास्ती है, साग का साक होगा और साठ का षष्ठी है। लड्डू का लड्डू को होगा, लहुरा का लघु है, लादना का ल, लार्दयति है, लालच का लालसा है, तो लालसा तत्सम है और लालच तद्भव है। लेटना का लेटयति होगा, लोढ़ा का तो लोढ़ा तद्भव है और लोष्ट जो है वो तत्सम होगा। लगना का लग्न है, लाज का लज्जा होगा, लंगड़ा का लंग है, लीलार का ललाट होगा, तो ललाट तद तत्सम शब्द है और इसका तद्भव होता है लीलार। लोहा का लौह हो है, लीख का लिक्षा है, लोन या नोन, लोन और नोन दोनों का जो है वो लवण होता है। लोयन का लोचन होगा। सांकल का श्रृंखला है, सपूत का सुपुत्र होगा, साढ़े का सार्द्र है, तो साढ़े अगर लिखा है तो साढ़े अपने आप में एक तद्भव है, इसका तत्सम होता है सार्ध। ससुर का श्वासुर होगा, सांप का सर्प है, सच का सत्य है, सजाना का सज्जापन, सताना का संतापन। सत्ताईस का होगा सप्तविंशति, सत्तू का शक्तु है, सपना का स्वप्न है, सजाना का सज्ञान है, सरसों का सरसप है, सुई का सूचिका होगा, सैंतालीस का सप्तचत्वारिंशत होगा। साग का शाक, साठ का षष्ठी हो गया, सिंचाई का सेचन होगा, साड़ी का साटिका या साटी, तो साटिका या साटी किसका? साड़ी का, तो साड़ी तद्भव है, तत्सम साटिका या साटी। साला का स्यालक होगा, सिखाना का शिक्षण है, सींक का इशिका है, सिख का शिष्य है, सींग का श्रृंग होगा। सेज का सैया है, सेमल का होगा सालिमल। सेवई, तो सेवई का क्या बनेगा? सेविका, और यह व्यंजन के संदर्भ में है। सोरठा का होगा सौराष्ट्र, तो सौराष्ट्र अपने आप में एक तद तत्सम है और सोरठा जो है वो तद्भव होगा। हड्डी का होगा अस्थि, तो अस्थि अपने आप में तत्सम है, हड्डी तद्भव है। हल्दी का हरिद्रा है, हीरा का हीरक होगा और हुलास का उल्लास होगा। हिनहिनाना का होसड़ होगा, हरिस का हलीशा है, हरता का हर्तरी है, हल्का का लघुक है, हिलोर का हिल्लोल है, हाथी का हस्ती है, हथनी का हस्तिनी है, हरण का हरितकी है। सयाना का संज्ञान हुआ और सरसों का सरसप होगा, सुई का सूचिका है। सैंतालीस का सप्तचत्वारिंशत हो गया, सेठ का श्रेष्ठी होगा, सोठ का सुष्टि है, सोना का स्वर्ण होगा, श्रृंगा श्रृंगार का श्रृंगार होगा, साचा का सच्चा है, समझ का संबुद्धि है। सिख का होता है शिष्य, तो शिष्य एक तत्सम शब्द है और इसका तद्भव बनता है सिख। सावन और श्रावण। इसके बाद लोयन लोचन हो गया, लक्षण लक्षण हो गया, लेई लेपिका होगा, तो लेई तद्भव है, लेपिका तत्सम। वाघ का वलगा है, वाह का अशव है, विधाता का विधात्र है, विक्षोभ का विक्षोभ होगा, विनती का विनति है, शक्कर का शर्करा है, तो शक्कर तद्भव है, शर्करा तत्सम है। शशि का होगा शशि, तो शशि का क्या होने का? शशि, ठीक है। और इसी तरह पूरा अध्ययन खंड सामग्री भी कंप्लीट हो गया और इसी 199 पेज के साथ पूरा का पूरा तत्सम तद्भव कंप्लीट हो गया। तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्त। आप लोग लाइक नहीं करते हैं तो लाइक ज़रूर किया करिए, लाइक करने में केवल आपको एक क्लिक करना होता है, तो आप लोग कम से कम मोटिवेट ज़रूर किया करिए, जिससे हमारी एनर्जी जो है वो स्टॉप हो सके। तो दोस्तों थैंक्स, दो टॉपिक और बच रहे हैं, उसके बाद पूरा आप कंप्लीट हो जाएगा RO ARO के लिए, प्रीलिम्स और मेंस दोनों।